नमस्कार दोस्तों, बायजूस एग्जाम प्रेप IAS में आप सभी का स्वागत है। आज हम आपके सामने 3 नवंबर 2023 के समाचार विश्लेषण प्रस्तुत कर रहे हैं, जिसमें The Hindu समाचार पत्र के अलग-अलग जो प्रमुख आलेख हैं उनकी हम विस्तृत रूप में चर्चा करेंगे। और जैसा आप जानते हैं कि हमारी चर्चा का जो विभाजन है वो मुख्य परीक्षा और प्रारंभिक परीक्षा के अलग-अलग जो आलेख हैं उनके रूप में रहता है। यानी सबसे पहले हम मुख्य परीक्षा संबंधी जो प्रमुख आलेख हैं उनकी चर्चा करेंगे। और यहाँ पर अगर हम मुख्य परीक्षा की बात करें तो तीन प्रमुख आलेख हैं। पहले दो अगर आलेख हम देखें तो ये एक तरह से काफ़ी हद तक जुड़े हुए हैं, क्योंकि दोनों ही अंतर्राष्ट्रीय संबंध से संबंधित हैं। पहला अगर हम यहाँ पर संयुक्त राष्ट्र संघ की बात करें, आप देखें 7 अक्टूबर को जब से इसराइल पर हमास का आतंकी हमला हुआ है उसके बाद से पश्चिम एशिया में जिस तरह से संघर्ष की स्थितियाँ चल रही हैं, उन स्थितियों में आप देखें संयुक्त राष्ट्र संघ के ऊपर भी कहीं ना कहीं सवाल उठते हैं कि संघर्ष को रोकने को लेकर उनकी तरफ से क्या एक तरह से स्थिति है या कितनी उनकी मजबूती है इस संघर्ष को रोकने के संदर्भ में। और इसी आधार पर अगर हम देखें तो इसी से मिलता जुलता एक दूसरा आलेख है जो पश्चिम एशिया में वर्तमान स्थितियां हैं उसके लिए अगर हम देखें तो आर्टिकल में प्रमुख रूप से इस तथ्य को बताया गया है कि जो फिलिस्तीन का मुद्दा है, अगर आप उसको साइडलाइन करेंगे, उस मुद्दे के समाधान को लेकर स्थितियां अगर आगे नहीं बढ़ेंगी तो जो संघर्ष की स्थिति दिख रही है ये संघर्ष एक तरह से भविष्य में भी होगा। यानी पश्चिम एशिया में एक दीर्घकालिक शांति के लिए कहीं ना कहीं सेंट्रल जो मुद्दा है वो फिलिस्तीन समस्या यानी फिलिस्तीन इसराइल का जो एक विवाद है उसके संदर्भ में है। आप फिलिस्तीन समस्या को साइडलाइन करके अगर अरब इसराइल में शांति की स्थितियों को बनाते हैं, जैसा आप देखें आप अब्राहम अकॉर्ड या अन्य प्रकार से प्रयास किए जा रहे थे, तो वो बहुत दीर्घकालिक नहीं होंगे। इस आलेख में प्रमुख रूप से इसी तथ्य को एक तरह से बताया गया है। तीसरा आलेख अगर हम देखें तो यहाँ पर प्रमुख रूप से अगर हम 3 नवंबर की बात करें तो ये इंटरनेशनल बायोस्फीयर रिजर्व का जो डे है उसके रूप में सेलिब्रेट किया जा रहा है। पिछले साल से इसको शुरू किया गया था, तो दूसरा ये दिवस मनाया जा रहा है। तो जैव मंडल संरक्षण के संदर्भ में जो यूनेस्को का प्रमुख एक प्लान है यानी मैन एंड बायोस्फीयर, उसके संदर्भ में हम प्रमुख रूप से देखेंगे किस तरह से बायोस्फीयर रिजर्व है वो माने जा रहे हैं कि एक तरह से भविष्य की एक आशा की केंद्र है, जहाँ पर हम पर्यावरण संरक्षण की बात करते हैं। और केवल पर्यावरण संरक्षण नहीं, एक तरह से मानव पर्यावरण संबंधों को मजबूत करने में ये जैवमंडल काफ़ी हद तक एक सहायक रहे हैं। तो ये हमारे तीन आलेख रहेंगे मुख्य परीक्षा के। प्रारंभिक परीक्षा में अगर हम देखें तो पहला, दिल्ली एनसीआर में वायु प्रदूषण की जो स्थिति है वो लगातार आप देखें खराब हो रही है, और कारण पराली या जो स्टबल यानी जो खेती में बचा हुआ अवशेष है उसके जलाने की घटनाओं का होना। दूसरा, यहाँ पर अगर हम मेडीगड्डा बैराज के बारे में देखें तो उसमें कुछ कह सकते हैं कि कुछ दरारें या उसके कुछ हिस्से के डूबे होने की संभावना देखी गई या उसकी इमेज सामने आई है, क्योंकि जो विपक्षी नेता है राहुल गांधी, उन्होंने एक दौरा वहाँ पर किया था। अगर हम कालेश्वरम परियोजना की बात करें तो इस बैराज के संदर्भ में देखेंगे हम। इंडिया और यूएस की अगर हम बात करें तो भारत अमेरिका के संबंधों की मजबूती में टू प्लस टू जो डायलॉग है वो काफ़ी महत्वपूर्ण है।
तो उसकी स्थिति देखेंगे। साथ साथ यहाँ पर सीटीबीटी, इसके संदर्भ में बहुत विस्तृत चर्चा हम पीछे के वीडियो में कर चुके हैं, आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर वो वीडियो जरूर देखिएगा। लेकिन यहाँ पर जो राष्ट्रपति हैं रूस के, उनकी तरफ से जो रूसी संसद का बिल है उस पर एक तरह से हस्ताक्षर किए गए हैं, यानी सीटीबीटी का जो रेटिफिकेशन, जो एक तरह से एक कानूनी मंजूरी रूस ने दे रखी थी, उसको वापस लेने की प्रक्रिया आप कह सकते हैं अंतिम रूप में रूस में हो रही है। साथ साथ म्यांमार में आप देखें, अगर हम यहाँ पर चेनस्वे शॉ एक शहर की बात करें जो पूरी तरह से म्यांमार सरकार यानी जो म्यांमार सेना का नियंत्रण है उससे अलग हट गया है, और वहाँ पर कुछ कह सकते हैं कि जो अलग अलगाववादी या चरमपंथी समूह उनका नियंत्रण हो गया है। तो ये कह कह सकते हैं कि जो एक सिविल वॉर गृह जैसी स्थिति है म्यांमार में पिछले दो साल से, उसमें कह सकते हैं कि म्यांमार की जो सेना है उसके लिए काफ़ी एक बड़ा कह सकते हैं झटका माना जा रहा है। अंत में यहाँ पर यूरोपीय संघ की तरफ से अगर हम देखें, कार्बन बॉर्डर एडजस्टमेंट जो मैकेनिज्म है यानी सीबीएम, उसको लेकर भारत ने अपना विरोध दर्ज कराया है। तो ये अलग अलग प्रारंभिक परीक्षा के आर्टिकल है जिनकी हम विस्तृत रूप में चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले जैसे हमने बात करी कि प्रारंभिक दो आर्टिकल हमारे इंटरनेशनल रिलेशन से हैं, और आप देखें, <clears throat> आप ध्यान दें कि अंतर्राष्ट्रीय संबंध में सात अक्टूबर के बाद से जब से एक तरह से हमास का आतंकी हमला हुआ इसराइल पर, अब कहीं ना कहीं देखें जो पश्चिम एशिया है वो प्रमुख रूप से चर्चा में लगातार बना हुआ है। और वर्तमान स्थिति भी आप देखें तो पश्चिम एशिया के संदर्भ में ऐसा नहीं कुछ अलग यहाँ पर स्थिति है। तो पश्चिम एशिया में जो भी एक तरह समस्या दिखाई पड़ रही है उसमें माना यह जा रहा है कि एक वैश्विक संगठन के रूप में अगर हम यूनाइटेड नेशन की बात करें तो उसकी जो भूमिका है वो क्या हो सकती है, या अपनी भूमिका को निभाने को लेकर क्या वो सक्षम है। इन सब सवालों पर आप देखें प्रमुख रूप से इस आर्टिकल में चर्चा की गई है। और ये कहा जा रहा है कि एक तरह से संयुक्त राष्ट्र संघ आप कह सकते हैं कि वो शक्ति लेकर आगे नहीं बढ़ पा रहा है जिस आधार पर वो यहाँ पर जो भी संघर्ष है उसमें कोई बड़ी भूमिका निभा पाए। तो 1945 में आप देखें दूसरे विश्व युद्ध के बाद की स्थितियों में जब लीग ऑफ नेशंस के बाद एक देखें कि एक उसी की संस्था का एक अगले रूप के रूप में संयुक्त राष्ट्र संघ को जब बनाया गया, तो संयुक्त राष्ट्र संघ के गठन की जो स्थितियां हैं दूसरे विश्व युद्ध के बाद, उसमें प्रमुख रूप से यही एक पक्ष रखा गया था कि वैश्विक स्तर पर शांति व्यवस्था को कहीं ना कहीं स्थापित करने में प्रमुख रूप से ये जो संगठन है वो काम करेगा। उसमें आप देखें अगर अलग अलग युद्ध जैसी या किसी भी तरह के संघर्ष की स्थितियां हैं तो इसमें जो यूनाइटेड नेशन का सिक्योरिटी काउंसिल यानी सुरक्षा परिषद, उसके पास एक तरह से काफ़ी हद तक विशेष शक्तियां भी दी गई। लेकिन यहाँ पर आप देखें कि पूरा ये जो तंत्र बनाया गया संयुक्त राष्ट्र संघ का या प्रमुख संस्था, अगर हम सुरक्षा परिषद की बात करें तो उसकी भूमिका बड़े पैमाने पर एक तरह से बहुत प्रभावी नहीं दिखाई पड़ी। आप किसी भी संघर्ष को एक तरह से देखें, बड़े पैमाने पर संयुक्त राष्ट्र संघ यहाँ पर बहुत सामने नहीं आ पाता है। जैसे अमेरिका की तरफ से आप देखें अफगानिस्तान में, इराक में, या अगर हम खाड़ी युद्ध की बात करें तो बहुत ऐसे अलग अलग घटनाएं हैं जहां पर अमेरिका ने एक तरफा अपनी कार्रवाई करी है या अपने मित्र देशों के साथ में कार्रवाई की है।
तो अगर किसी भी देश के द्वारा जो शक्तिशाली है और मित्र देशों के साथ में किसी भी तरह से कार्रवाई करता है तो यहाँ पर भी संयुक्त राष्ट्र संघ के लिए भूमिका कहाँ बचती है? क्योंकि इस तरह के संघर्ष में असली भूमिका संयुक्त राष्ट्र संघ की होनी चाहिए कि किसी भी तरह का संघर्ष वैश्विक स्तर पर न हो और शांति स्थापित करने के लिए एक तरह से लगातार प्रयास किए जाएं। तो संयुक्त राष्ट्र संघ कहीं ना कहीं अपनी भूमिका को प्रमुख रूप से यहाँ पर निभाने में पूरी तरह से सफल नहीं रहा है। तो यहाँ पर अगर आप देखें कि ये अप्रभावी अगर रहा है संयुक्त राष्ट्र, तो प्रमुख रूप से आप देखें कि इसके कारण क्या है, या कह सकते हैं कि किस रूप में ये दिखता है कि अप्रभावी है। तो यहाँ पर आर्टिकल में यह कहा गया है कि अगर हम बात करते हैं कि एक वैश्विक व्यवस्था है, यानी अगर हम संयुक्त राष्ट्र संघ की बात करते हैं कि ये संस्था एक तरह से वैश्विक स्तर पर प्रभाव डाल सकती है, तो उसके लिए दो बड़े यहाँ पर कारण दिए गए हैं कि अगर आप वैश्विक प्रभाव डालना चाहते हैं तो दो स्थितियां आपको एक तरह से सेटिस्फाई करनी पड़ेंगी या दो स्थितियां बननी चाहिए। पहला, एक तरह से प्रमुख शक्तियों के विचारों का मिलना, जैसे अगर हम यहाँ पर यूएसए की बात करें और दूसरी अगर हम बड़ी यहाँ पर एक शक्ति कह सकते हैं रूस, यानी इन दोनों के जो विचार हैं वो आपस में एक सामंजस्य में रहने चाहिए। और दूसरा, वैश्विक सार्वजनिक हित की बात करना, यानी आप सभी के हितों के बारे में ध्यान दें। तो अगर आप ये दो काम करते हैं, यानी जो बड़ी शक्तियां हैं उनके बीच में एक तरह से सामंजस्य रहता है। जैसे मान लीजिए कि अगर हम अभी हमास के साथ में जो इसराइल का संघर्ष चल रहा है उसी की बात करें, तो आप देखें अमेरिका का पूरी तरह से जो एक तरह से दृष्टिकोण है वो कहीं ना कहीं इसराइल को समर्थन देने की स्थितियों में दिखता है। वो आतंकवादी घटनाओं के संदर्भ में उसकी क्रिटिसाइज करता है, उसकी आलोचना करता है और हमास पर एक तरह से कार्रवाई का समर्थन करता है। और फिलिस्तीन पर जो भी कह सकते हैं कि वहाँ पर बच्चे, महिला या वृद्ध या जो पेशेंट्स हैं उनके ऊपर जो हमला हो रहा है, अमेरिका जरूर उसकी एक तरह से निंदा करता है। लेकिन आप देखें इसराइल का अपरोक्ष रूप में बड़ा समर्थन अमेरिका करता है। दूसरी तरफ अगर हम रूस की बात करें तो रूस कहीं ना कहीं एक विरोधी यहाँ पर स्वर लेकर चल रहा है, क्योंकि दोनों में आप देखें किसी भी तरह का सामंजस्य नहीं है। तो यहाँ पर पहला बड़ा कारण यह है कि संयुक्त राष्ट्र संघ प्रभावी रूप में काम क्यों नहीं कर पा रहा है, क्योंकि दो बड़ी जो शक्तियां हैं वो यहाँ पर आपस में सामंजस्य के साथ में काम करती नहीं है। इसमें अगर हम चीन या अन्य देशों को भी शामिल कर दें तो वो सामंजस्य भी नहीं है। रूस चीन अलग अलग धड़े में दिखाई पड़ते हैं, अमेरिका की बात करें, ब्रिटेन की बात करें, फ्रांस की बात करें तो एक अलग धड़े में दिखाई पड़ते हैं। तो जब इस तरह से आप बंटवारा कर देंगे तो संयुक्त राष्ट्र संघ को भूमिका निभाना आसान नहीं है। दूसरा, यहाँ पर आप सभी के हितों को लेकर काम नहीं कर रहे हैं, क्योंकि अगर इस संघर्ष में आप देखें जो भी हमास का आतंकी हमला हुआ, देखिए सभी उसका विरोध करते हैं और हमास पर बिल्कुल कार्रवाई होनी चाहिए, लेकिन जो नागरिक जनसंख्या है उसकी हानि नहीं होनी चाहिए। लेकिन आप देखें तो इन हितों को इसराइल कहीं ना कहीं उतना ध्यान नहीं दे रहा है। तो इसराइल अपनी कार्रवाई में हमास के सफाई की बात कर रहा है, लेकिन उसमें आप देखें कि जो भी हमले हो रहे हैं उसमें जान माल की जो हानि है, जो सामान्य नागरिक हैं उनकी भी बड़े पैमाने पर एक तरह से हानि हो रही है। तो आप सभी के हितों को लेकर काम नहीं कर रहे हैं।
तो यहाँ पर हम फिलिस्तीन के हितों की बात करें तो हो सकता है कि वो उतने बड़े स्तर पर यहाँ पर उसमें ध्यान नहीं दिया जा रहा है। इसराइल पर हमला हुआ तो उसकी बिल्कुल जवाबी कार्रवाई इसराइल करेगा और कर भी रहा है, लेकिन आप देखें फिलिस्तीन की जो आम जनता है उनके अधिकारों को लेकर भी या उनके हितों की भी बात होनी चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं है। सभी के हितों को लेकर अगर हम विचार करें और उस पर काम करें तो संयुक्त राष्ट्र संघ की भूमिका अपने आप बन जाती है। तो यहाँ पर यही तथ्य कहा गया है कि ये दोनों जो तथ्य हैं, यानी बड़ी शक्तियों के बीच में सामंजस्य और दूसरा सभी के हितों के बारे में विचार करने की जो स्थिति है कि सभी का एक तरह से एक लाभ हो पाए, वो तथ्य है ही नहीं। तो यूएन किसी भी रूप में बड़े पैमाने पर वैश्विक संस्था के रूप में काम नहीं कर पाएगा और आप देखें वो कर नहीं भी पा रहा है। इसी के साथ साथ देखें अगर हम सुरक्षा परिषद की बात करें, देखिए सुरक्षा परिषद में आप सभी जानते हैं कि 10 यहाँ पर अस्थायी सदस्य रहते हैं और साथ साथ अगर हम देखें तो यहाँ पर 5 जिनको बोलते हैं पी फाइव, परमानेंट फाइव, जिसमें अगर हम देखें तो यूएसए शामिल है, साथ साथ अगर हम यूके की बात करें रशिया शामिल है, चीन और अगर हम बात करते हैं फ्रांस की। तो ये जो पी फाइव देश हैं, इन पी फाइव देशों में आप देखें कि इनके पास वीटो पावर रहता है। यानी अगर मान लीजिए सुरक्षा परिषद में कोई प्रस्ताव आता है इसराइल की कार्रवाई को एक विरोध दिखाने के लिए या इसराइल की <clears throat> कार्रवाई को रद्द करने के लिए, उसको रोकने के लिए युद्ध विराम के संदर्भ में कोई प्रस्ताव आता है, तो आप देखें यहाँ पर अमेरिका क्योंकि इसराइल का बड़ा समर्थक है, वो उस जो प्रस्ताव उसको वीटो कर देगा। और सुरक्षा परिषद में आप ध्यान रखें कि किसी भी तरह का जो प्रस्ताव है उसके पास होने की संभावना तभी रहती है जब कोई वीटो ना हो। यानी 5 में मान लीजिए 4 ने समर्थन दिया, एक ने वीटो कर दिया, प्रस्ताव गिर जाएगा। तो ये जो कह सकते हैं तंत्र सुरक्षा परिषद का, वो उसको कह सकते हैं काफी हद तक जो मेन पावर है उनके हाथ की कठपुतली बना देता है, क्योंकि 5 में से अगर एक ने विरोध कर दिया तो आप प्रस्ताव को सुरक्षा परिषद में आगे नहीं बढ़ा सकते हैं। तो ये दूसरे बड़े कारण के रूप में यहाँ पर कहा जा रहा है कि ये जो पी फाइव देश हैं उसमें भी अगर आप देखें यूएसए, यूके और अगर हम फ्रांस की बात करें, तीन ऐसी शक्तियां हैं जो इसराइल को ज़्यादा समर्थन दे रही हैं। यहाँ पर रूस, चीन आप कह सकते हैं फिलिस्तीन के मुद्दे को लेकर काफ़ी हद तक काफ़ी प्रबल रूप में एक तरह से विरोध दर्ज करा रहे हैं इसराइल की कार्रवाई का। तो अपने आप आप देखें पी फाइव में भी आपको एक धड़े या बंटवारे या दो अलग अलग गुट दिखाई पड़ते हैं। तो ऐसी स्थिति में आप कैसे उम्मीद करते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ये एक यूएन की जो भूमिका है वो बनती है। और यहाँ पर अगर हम अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था की बात करें तो ऐसा नहीं है कि ये व्यवस्था अभी हाल फिलहाल में कि बस केवल आज के संघर्ष के समय दिख रहा है कि यूएन की भूमिका कम हो गई है, ये पहले से एक तरह से रहा है। लंबे समय से आप देखें कहीं ना कहीं ये व्यवस्था एक तरह से कमजोर रही है। तो यहाँ पर आप ध्यान रखें कि जो भी हम उदार अंतर्राष्ट्रीय नियम पर आधारित व्यवस्था की बात करते हैं तो ऐसा नहीं कि कोई उदार व्यवस्था है, क्योंकि यहाँ पर अमेरिका के नेतृत्व में जो पश्चिमी देश हैं वो प्रमुख रूप से अपना प्रभाव बनाते हैं। तो यहाँ पर हम दो हिस्सों की बात कर सकते हैं। एक तो हम कह सकते हैं उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे से पहले, और जब भी हम नब्बे इक्यानवे से पहले की बात करते हैं, इसका मतलब है ये समय क्या है, ये समय है शीत युद्ध का। तो ये स्थितियां एक तरह से शीत युद्ध या कोल्ड वॉर को दिखाती हैं। किसके बीच में? यूएसए और तात्कालिक उस समय के अगर हम सोवियत संघ की बात करते हैं या वर्तमान में उसमें जो प्रमुख देश निकला है रूस, तो इनके बीच का जो संघर्ष है वो प्रमुख रूप से शीत युद्ध की एक धुरी था। उसी आधार पर पूरा शीत युद्ध लड़ा गया। और 1990 से इक्यानवे, नब्बे इक्यानवे के पहले अगर आप देखें तो ये दोनों एक तरह से कहीं ना कहीं अपनी स्थितियों को मजबूत कर रहे थे। अब नब्बे इक्यानवे के बाद देखें, क्योंकि सोवियत संघ का विघटन हो गया और उसमें से प्रमुख देश के रूप में बाहर कौन आया? रूस। तो जब सोवियत संघ का विघटन हो गया तो नब्बे इक्यानवे के बाद आप देखें कि दुनिया में एक कह सकते हैं शक्ति स्तंभ या कह सकते हैं पावर का जो सेंटर है वो डेवलप हो गया। किसके नेतृत्व में? यूएसए के नेतृत्व में। तो फिर से आप देखें कि यहाँ पर कहीं ना कहीं जो पश्चिमी देश हैं उनकी विचारधारा के साथ में अमेरिका के जो कह सकते हैं विचार है वही प्रमुख रूप से वैश्विक जो भी विचारधारा उसको आगे बढ़ा रहे थे, खासतौर से अंतर्राष्ट्रीय जो भी समस्याओं के मुद्दे रहे हों, वो चाहे अफगानिस्तान पर हमले की बात है, इराक की बात करें या लीबिया में कार्रवाई की बात करें, हर जगह आप देखें कहीं ना कहीं पश्चिमी देशों ने अमेरिका के साथ मिलकर जो उनके विचार है उस आधार पर अपनी कार्रवाई को आगे बढ़ाया है और संयुक्त राष्ट्र संघ को बिल्कुल दरकिनार कर दिया गया। तो ये स्थितियां क्यों बनी? क्योंकि यहाँ पर जो भी एक सुपर पावर का दर्जा है वो स्थितियां शीत युद्ध के पहले सोवियत संघ अमेरिका उसमें आपस में साझेदारी नहीं थी, और नब्बे इक्यानवे के बाद जब तक सोवियत संघ कमजोर रहा, केवल अमेरिका सुपर पावर एक तरह से दिख रहा था, वहां पर अमेरिका ने अपने समर्थन के साथ में अपनी जो नीतियां उसको वैश्विक स्तर पर लागू करने का प्रयास किया, बजाय इसके कि एक वैश्विक उदार व्यवस्था को वो लागू करते। तो ये समस्या का सबसे बड़ा बिंदु यहाँ पर दिखता है। और 2008 के बाद आप देखें कि 2008 के बाद माना जाता है कि जो स्थितियां हैं वो थोड़ी सी बदली। अब इसमें प्रमुख रूप से क्या घटनाएं जो तीन है सबसे बड़ा योगदान देती हैं, वो एक तरह से माना जाता है कि आप देखें कि जो नाइन बाई इलेवन का जो हमला हुआ, अमेरिका पर जो आतंकवादी हमला किया गया ट्विन टावर्स पर, उसके बाद आप देखें एक तरह से दुनिया को उस तरह से एक दो समूहों में बांट दिया गया, कौन अमेरिका के साथ है कौन अमेरिका के साथ नहीं है, यानी आतंकवाद को एक तरह से हराने को लेकर। और उस आधार पर आप देखें अफगानिस्तान पर हमला हुआ, आगे चलकर इराक पर कार्रवाई हुई। तो ये 2008 के बाद की जो स्थितियां हैं उसमें कहीं ना कहीं 2008 के पहले ही काम हो चुका था, क्योंकि यहाँ पर चाहे इराक की हम बात करें या हम बात करते हैं अफगानिस्तान की, दोनों पर जो कार्रवाई की गई, या आगे के समय में आप देखें लीबिया पर जो कार्रवाई की गई, अफ्रीकी देश की अगर हम बात करते हैं, जब गद्दाफी को एक तरह से वहां सत्ता से हटाया गया, तो ये सारे जो हमले एक तरह से, ये सारे कह सकते हैं जो कार्रवाई है उसमें संयुक्त राष्ट्र संघ की कोई भूमिका नहीं थी। तो 2008 के बाद आप देखें, 2008 का समय इसलिए लिया गया क्योंकि ये पश्चिमी देशों में आप देखें बड़े आर्थिक संकट का समय था, जब दुनिया में आप कह सकते हैं एक बड़ा अमेरिका में बैंकिंग क्राइसिस हुआ। आपने नाम सुना होगा लेहमन ब्रदर्स। तो लेहमन ब्रदर्स में जो बैंकिंग ये कह सकते हैं कि एक बैंक पूरा का पूरा कोलैप्स हुआ, उसके बाद एक चेन रिएक्शन हुई और बड़ा आर्थिक संकट पश्चिमी देशों में दिखाई पड़ा।
तो 2008 के बाद की स्थिति में आप देखें, वैश्विक आर्थिक संकट, अमेरिका की एक तरफा कार्रवाइयां अपने सहयोगी देशों के साथ मिलकर, और इसी समय में आप देखें रूस का पुनः एक तरह से अपने आप को व्लादिमीर पुतिन के नेतृत्व में तेजी से आगे बढ़ाना, साथ साथ इसमें आप जोड़ सकते हैं चीन का उभार। इन सब ने मिलकर वैश्विक जो उदार व्यवस्था उसको लगभग लगभग कह सकते हैं कमजोर कर दिया, क्योंकि सभी अपने हितों को लेकर काम कर रहे थे। क्योंकि आप ध्यान रखें, आपको ये दो बिंदु ध्यान रखने हैं सबसे महत्वपूर्ण, कि जो वैश्विक शक्तियां उनमें सहयोग की भावना होनी चाहिए और सभी के हितों को लेकर हमें काम करना पड़ेगा, तभी एक वैश्विक व्यवस्था बन सकती है। लेकिन 2008 के बाद स्थितियां और कह सकते हैं खराब हो गई, क्योंकि पश्चिमी देशों में आर्थिक संकट आया, रूस चीन का उभार दिख रहा था आर्थिक रूप में, सामरिक रूप में, और ये अमेरिका को कहीं ना कहीं एक चुनौती दे रहा था, क्योंकि अमेरिका नब्बे इक्यानवे से आप देखें, अगर आप 2008 तक देखें तो एक छत्र राज कर रहा था, लेकिन वो धीरे धीरे चैलेंज हुआ, क्योंकि अमेरिका आर्थिक रूप में एक बड़े वित्तीय संकट से गुजरा। दुनिया की और अर्थव्यवस्थाओं पर भी प्रभाव पड़ा, लेकिन वो एक बड़ा कारण उस समय माना जाता है। तो ये सारी जो स्थितियां हैं उसने कहीं ना कहीं एक तरह से जो वैश्विक व्यवस्था बन सकती थी उसको लेकर फिर से समस्याएं खड़ी कर दी। तो आप देखें, जब से संयुक्त राष्ट्र संघ बना है उसके बाद चाहे अमेरिका सोवियत संघ का दौर रहा हो या नब्बे इक्यानवे से 2008 तक का समय आप देखें, 2005 तक कह सकते हैं, उस समय तक की अगर हम बात करते हैं, खासतौर से 2001 का समय लीजिए, मतलब जब तक अमेरिका पर आतंकवादी हमला नहीं हुआ था तब तक के समय में अमेरिका जो शीर्ष स्थान पर एक बना हुआ था या एकल सुपर पावर था। बाद के समय में वित्तीय संकट पश्चिमी देशों में अमेरिकी अर्थव्यवस्था में आया। उसके बाद 2008 से अगर आप देखें तो चीन, रूस, इनके उभार ने कहीं ना कहीं वैश्विक व्यवस्था को एक संकट में लाया है। तो ये आर्टिकल इसी बात को प्रमुख रूप से कह रहा है कि देखिए, अगर आप कहते हैं कि बहुध्रुवी विश्व हो सकता है, यानी एक पावर सेंटर के रूप में यूएसए रहेगा, एक पावर सेंटर के रूप में रूस रहेगा, एक पावर सेंटर के रूप में चीन रहेगा, और वर्तमान स्थितियों में आप देखें तो एक बड़े पावर सेंटर के रूप में तेजी से उभरने का काम कर रहा है हमारा अपना देश भारत। तो अगर मान लीजिए इस तरह के पावर सेंटर्स हैं, तो आप ये कह रहे हैं कि अगर आप मानते हैं कि बहुध्रुवी यानी मल्टीपोलर वर्ल्ड होना चाहिए, तो उसके लिए जरूरी क्या है कि आपको बहुपक्षवाद यानी आपको अमेरिका, रूस, चीन, भारत सभी के जो विचार हैं उनको शामिल करके काम करना पड़ेगा। फिर वही बात है सहयोग को लेकर। तो दुनिया बहुध्रुवी कब बनेगी? जब अलग-अलग ध्रुव आपस में सहयोग करें, अमेरिका रूस के साथ में, रूस चीन के साथ, चीन भारत के साथ में, या मान लीजिए हम फ्रांस, जर्मनी, जापान उनको भी एक बड़ी पावर सेंटर मान लेते हैं। तो आपस में आप सहयोग नहीं करेंगे तो ये जो बहुध्रुवी है, ये जो पावर सेंटर आप बना रहे हैं, ये पावर सेंटर कभी भी सही से काम नहीं कर पाएंगे। ये करेंगे क्या? एक दूसरे को न्यूट्रलाइज करने का प्रयास करेंगे, एक दूसरे को निष्क्रिय करने का प्रयास करेंगे। जैसे चीन भारत के खिलाफ काम करता है, उसको लगता है कि भारत के उभार को वो एशिया में रोक सकता है, जो संभव नहीं है।
तो इसी तरह रूस के प्रभाव को अमेरिका नेगेट करने का प्रयास करता है, जैसा रूस यूक्रेन का जो विवाद है वहां पर आप देखिए। तो इस तरह की जो स्थितियां हैं वो यूएन के लिए जो शक्ति पावर है उसको खत्म कर देता है, क्योंकि संयुक्त राष्ट्र संघ की जो व्यवस्था वो इस रूप में है कि सुरक्षा परिषद में कहीं ना कहीं जो स्थायी पांच हैं उनका एक बड़ा एक जो पक्ष है या भूमिका बन जाती है। और आप देखें कि जो <clears throat> सुरक्षा परिषद है वहां पर भारत की तरफ से लगातार कहा गया है कि जो वीटो की स्थितियां हैं उसमें कुछ कह सकते हैं कि सुधार होना चाहिए। खासतौर से भारत जैसे देशों को सुरक्षा परिषद में स्थायी सदस्य के रूप में जगह मिलनी चाहिए, उसको लेकर अभी तक सुधार नहीं किया गया है। तो जब तक आप इस तरह के विचार वाले देशों को नहीं शामिल करेंगे जो सहयोगी स्थितियों में ज़्यादा एक तरह से काम करते हैं बजाय इसके कि संघर्ष में जाने के लिए, तब तक आप एक संयुक्त राष्ट्र संघ की जो वैश्विक व्यवस्था है उसको कहीं से बड़े पैमाने पर प्रभावी रूप में लागू नहीं कर सकते हैं। अब ये भी ध्यान दें कि वर्तमान का जो ये पश्चिम एशिया का संकट है उसमें यूएन की अगर भूमिका नहीं बन पा रही, यानी समाधान के विकल्प जो नहीं आ रहे हैं, उसके कुछ कारण भी हैं। तो यहाँ पर आप देखें कि कारण ये दिए गए हैं कि खासतौर से इसराइल की जो राजनीतिक स्थिति है, आप देखें इसराइल के जो प्रधानमंत्री हैं, जब 7 अक्टूबर को हमला हुआ उससे पहले आप देखें कि जो इसराइल में न्यायिक सुधार किए जा रहे थे तो जुडिशियल रिफॉर्म के खिलाफ आप देखें पूरे इसराइल में ज़बरदस्त विरोध था। वर्तमान में आप देखें, वर्तमान में सारा का सारा जो एक तरह से एक फोकस है वो शिफ्ट हो चुका है, वो शिफ्ट हो चुका है हमास को न्यूट्रलाइज करने के लिए। तो कहीं ना कहीं जो राजनीतिक स्थिति है इसराइल की अपनी, वो भी काफ़ी हद तक इसके लिए उत्तरदायी मानी जाती है और इसमें इसराइल कार्रवाई करेगा ही। और नेतन्याहू के इसराइल के प्रधानमंत्री हैं, वो एक कठोर कार्रवाई को लेकर बिल्कुल दृढ़ संकल्प है। तो इस आधार पर यूएन के लिए भूमिका कम हो जाती है, क्योंकि फिर अमेरिका का समर्थन वीटो के माध्यम से मिलेगा। हमास के पूर्ण अंत का जो समर्थन है वो अगर आप देखें तो वो कहीं ना कहीं एक बड़ी समस्या है। एक संघर्ष के देखिए, कोई भी संगठन जिसको आतंकवादी दर्जा दिया गया है, बिल्कुल सही बात है कि उसका पूर्ण रूप में सफाया होना चाहिए। किसी भी आतंकवादी आतंकवादी संगठन को वैश्विक मान्यता नहीं मिल सकती है, लेकिन किसी भी संगठन को पूर्ण रूप में समाप्त करने में आप जब एक काम करने के लिए आगे बढ़ते हैं तो नागरिक जनसंख्या को कहीं ना कहीं आप उतना ध्यान नहीं देते हैं। उस आधार पर भी संयुक्त राष्ट्र संघ के लिए स्थितियां बहुत बेहतर नहीं है, क्योंकि पूरी तरह से हमास को एक उसके पूर्ण सफाई को लेकर ही इसराइल की एक कार्रवाई चल रही है। साथ साथ आप देखें अरब देशों की तरफ से आप देखें वो बड़ा समर्थन यहाँ पर नहीं दिखा। जैसे आप देखें अगर हम बात करते हैं जॉर्डन की, अगर हम बात करते हैं मिस्र की, तो मिस्र का जो रफा बॉर्डर है उसे आप देखें कि अभी एक तरह से खोला गया। रफा बॉर्डर से अभी आप देखें कि जो राहत सामग्री है वो गाजा के क्षेत्र में जा रही है, भारत ने भी उसको पहुंचाया है। लेकिन आप देखें कि बड़े पैमाने पर रफा क्रॉसिंग को पूरा नहीं खोल दिया गया कि पूरे के पूरे जो फिलिस्तीन के लोग हैं वो एक तरह से शरणार्थी के रूप में मिस्र में आ पाए। ऐसा मिस्र नहीं कर रहा है, क्योंकि मिस्र को मालूम है कि ये लोग आएंगे, वापस से उनको करना उतना आसान नहीं है। वो स्थिति जॉर्डन की है। तो अरब देशों में आप देखें फिलिस्तीन की जो शरणार्थियों की स्थिति है या फिलिस्तीन के जो समर्थन की स्थिति है वो उतने व्यापक रूप में अभी भी नहीं दिख रही है।
साथ साथ अमरीकी जो चुनाव है वो एक बड़ा कह सकते हैं यहाँ पर एक कारक है, क्योंकि अब्राहम अकॉर्ड जब डोनाल्ड ट्रंप के समय शुरू किया गया, जिसमें बहरीन, यूएई, मोरक्को इस तरह के देश आप देखें कि इसराइल के साथ शांति स्थापित करने की प्रक्रिया में जा रहे थे, क्योंकि पहले आप देखें केवल मिस्र और जॉर्डन के साथ इसराइल के अरब देशों में सामान्य संबंध थे, लेकिन ये प्रक्रिया डोनाल्ड ट्रंप के समय अब्राहम अकॉर्ड से बढ़ाई गई। लेकिन आप देखें अब्राहम अकॉर्ड का सफल होना, उसके आगे बढ़ने का कहीं ना कहीं नकारात्मक प्रभाव पश्चिम एशिया में ये दिखाई पड़ा कि ईरान एक कमजोरी दिखा, ईरान की कमजोरी दिख रही थी, क्योंकि अगर अरब इसराइल में समझौता हो गया तो ये मिलकर ईरान के लिए एक कह सकते हैं एक खतरे की स्थिति बनाएंगे। तो कहीं ना कहीं ईरान का जो समर्थन है वो इसका जो आतंकी हमला है, आप देखें अप्रत्यक्ष रूप में उन्होंने इसके समर्थन के बारे में कहा भी है। तो अमरीकी चुनाव और अब्राहम अकॉर्ड की जो विफलता है वो कहीं ना कहीं अमेरिका को एक तरह से प्रेरित करती है कि भाई इसराइल की जो कार्रवाई उसको समर्थन दिया जाए, क्योंकि आप देखें कि जो जूइश ब्लॉक एक तरह से कह सकते हैं कि आ, आप कह सकते हैं कि जो अमेरिका की जो नीतियां हैं उनमें काफ़ी हद तक जो जूइश है बड़ा प्रभाव रखते हैं, और चुनाव की स्थितियों में कोई भी राष्ट्रपति इस तरह से पूरी तरह से आप देखें कि जो जूइश विरोध है वो नहीं ले सकता है, तो वो भी एक बड़े कारण के रूप में देखा जा रहा है। और अब्राहम अकॉर्ड में सबसे बड़ी समस्या क्या है? सबसे बड़ी समस्या ये थी, अगले आर्टिकल में उसी बात को हमें चर्चा करनी है कि पश्चिम एशिया की समस्या का केंद्र है कहाँ पर। पश्चिम एशिया की समस्या का केंद्र अरब इजराइल संघर्ष नहीं है। केंद्र क्या है? केंद्र है फिलिस्तीन इजराइल की समस्या। और अब्राहम अकॉर्ड में इसी समस्या को एक तरह से बिल्कुल साइडलाइन किया गया। और आप देखिए हमास के हमले ने कहीं ना कहीं फिलिस्तीन की समस्या को दोबारा केंद्र में ला दिया। तो अब्राहम अकॉर्ड में अमेरिका की तरफ से सबसे बड़ी यही एक गलती की जा रही थी। तो इस आधार पर भी आप देखें कहीं ना कहीं एक तरह से संयुक्त राष्ट्र संघ के लिए भूमिका कम हो जाती है। अब भारत जी ट्वेंटी का अध्यक्ष है, भारत के लिए मध्यस्थता निभाने को लेकर क्या भूमिका हो सकती है? देखिए भारत की अगर हम बात करें तो चाहे फिलिस्तीन का मुद्दा हो तो हम फिलिस्तीन को लेकर भी अपना समर्थन बड़े पैमाने पर लगातार देते रहे हैं। जो टू स्टेट थ्योरी है इसराइल फिलिस्तीन के, भारत का उसको समर्थन है। तो फिलिस्तीन की बात करें या हम इसराइल की बात करें, हम दोनों में बड़े समर्थन एक तरह से देते हैं। इनकी आतंक के खिलाफ कार्रवाई को समर्थन है, साथ साथ फिलिस्तीन के स्वतंत्र देश के रूप में स्थिति उसको भारत का समर्थन है। लेकिन यहाँ पर आप देखें मध्यस्थता की स्थिति तब बनती है जब एक तरह से कोई भी जो पक्ष है वो सीज फायर या युद्ध विराम को लेकर थोड़ी भी स्थिति को सामान्य करना चाहता है, क्योंकि इसराइल इस तरह की स्थिति के लिए बिल्कुल तैयार नहीं है। तो यहाँ पर मध्यस्थता की जो स्थिति है वो इसीलिए नहीं बन पा रही है। कि अमेरिका यहाँ मध्यस्थता नहीं कर सकता है? बिल्कुल कर सकता है, लेकिन जो कार्रवाई इसराइल कर रहा है कहीं ना कहीं इसराइल की जो देश जनता है उसका भी बड़ा समर्थन बेंजामिन नेतन्याहू को यहाँ पर मिला है, क्योंकि आतंकी हमले के खिलाफ ये कार्रवाई हो रही है। यह अलग बात है कि कोलेट्रल डैमेज में जो आम जनसंख्या है उसकी बड़े पैमाने पर एक तरह से यहाँ पर क्षति हो रही है, वो एक अलग ही मुद्दा है। लेकिन यहाँ पर आप ध्यान रखें इसराइल में काफ़ी बड़ा समर्थन इस कार्रवाई को लेकर है, क्योंकि बहुत बड़ी संख्या में इजरायली नागरिकों की हमास के इस आतंकी हमले में मृत्यु हुई है।
तो यहाँ पर आप ध्यान रखें, मध्यस्थता को लेकर जो स्थितियां हैं वो तब बनेंगी जब दोनों पक्षों में समान रूप में समझौते करने की स्थितियां दिखें, जो अभी सामान्य तौर पर लगभग उपस्थित नहीं है। तो यहाँ पर आप देखें आर्टिकल के माध्यम से ये बात क्लियर हुई कि संयुक्त राष्ट्र संघ कहीं ना कहीं अपनी भूमिका को लेकर तभी आगे बढ़ पाएगा जब वैश्विक शक्तियां और सभी के हितों को लेकर एक आपस में जो स-, एक सहयोग की स्थिति है वो बनती है, वो नहीं दिख रही है। और इसी कारण से संयुक्त राष्ट्र संघ की जो भूमिका है वो कहीं ना कहीं कमजोर यहाँ पर बनेगी। तो जो समस्या है वही समाधान है। मान लीजिए आपसे कहा जाए कि संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थिति को बेहतर करना है तो क्या सुझाव हो सकते हैं? सुझाव यही हो सकता है कि वैश्विक शक्तियों में सहयोग बढ़ाया जाए, सार्वजनिक हित की बात की जाए, और इन पक्षों को जब ध्यान रखा जाएगा तो बिल्कुल ही एक तरह से जो वैश्विक संस्था है संयुक्त राष्ट्र संघ वो बेहतर काम कर पाएगी। तो जो आप समस्याएं बताते हैं वही अगर आप पलट दें या उसका उल्टा सोचें तो वही आपके समाधान के रूप में कहीं ना कहीं दिख जाता है। चलिए अगले आर्टिकल को देखते हैं, और ये स्टैनले जॉनी का आर्टिकल है और आईआर के इनके आर्टिकल बहुत ही अच्छे होते हैं। और ये वेस्ट एशिया यानी पश्चिम एशिया में जो संघर्ष की स्थिति है उसका कह सकते हैं थोड़ा एक हिस्टोरिकल उन्होंने पक्ष दिया है और ये बताने का प्रयास किया है कि आप ध्यान रखिए कि जो वर्तमान समस्या है, जो भी मैंने आपको पॉइंट बोला कि जब हम पश्चिम एशिया की समस्या का केंद्र बिंदु कहते हैं तो केंद्र बिंदु ध्यान रखिए बिल्कुल यहाँ पर फिलिस्तीन है। आप फिलिस्तीन समस्या को साइडलाइन करके, इसको इग्नोर करके अगर आप सोचें कि पश्चिम एशिया में एक दीर्घकालिक शांति बन पाएगी, संभव ही नहीं है। और यह संघर्ष इसी बात को कहीं ना कहीं दिखाता है। तो आर्टिकल में इसी तथ्य को प्रमुख रूप से दर्शाया गया है। देखिए यहाँ पर इमेज ये मेरे ख्याल से हमने क-, कई बार इस इमेज को देखा हुआ है जब से 7 अक्टूबर का हमला हुआ है हमास का इसराइल पर। तो यहाँ पर अगर इसराइल की स्थिति को आप देखें कि अगर हम 1946 की एक तरह से बात करते हैं, क्योंकि ये वो समय था जब एक तरह से यूके का यानी ब्रिटेन का मैंडेट था, मतलब ब्रिटेन यहाँ पर नियंत्रण था उसका। तो यहाँ पर प्रमुख रूप से अगर हम फ़लस्तीन की बात करें तो ये ग्रीन कलर में आप देखें 1947 का जो संयुक्त राष्ट्र संघ का प्लान था उसमें आप देखें ये फ़लस्तीन या इसराइल की स्थिति है, लेकिन अरब देश इसका विरोध कर रहे थे। और इसी कारण से आप देखें कि जब ब्रिटेन ने अपना मैंडेट हटाया, यानी इसराइल फिलिस्तीन दो स्टेट को लेकर ये सिद्धांत लागू होता, उसी समय आप देखें अरब इसराइल संघर्ष शुरू हुआ, यानी अरब देशों ने इसराइल पर हमला कर दिया। और 1949 से अगर हम 1967 की बात करें, 67 के युद्ध में आप देखें बड़े पैमाने पर इसराइल ने बड़े क्षेत्रों पर नियंत्रण किया। तो आप देखें स्थिति, आप देखें ग्रीन कैसे घटती गई है। अब ये इलाका यानी वेस्ट बैंक, और ये अगर हम बात करते हैं यहाँ पर गाजा पट्टी, तो ये जो जो क्षेत्र है वो फिलिस्तीन के नियंत्रण वाले हैं और पूरा इसराइल का नियंत्रण। और 2012 के यानी अब स्थितियों में आप देखें तो ये एक तरह से आपके क्षेत्र है वेस्ट बैंक के जो नियंत्रण में है किसके, ये नियंत्रण में आपका फिलिस्तीन और ये गाजा पट्टी जो हमास के नियंत्रण में है। तो ये जो एक तरह का परिवर्तन है लगातार आप देखें, ब्रिटिश मैंडेट अगर आप 1917 से देखिए तो स्थिति क्या थी और बाद में धीरे धीरे किस तरह से यहाँ पर एक परिवर्तन आपको दिखाई पड़ता है। उन्नीस सौ चौरानवे यहाँ पर इसलिए लिखा गया क्योंकि यही आपका समय है जब एक तरह से ओस्लो समझौता किया गया था।
तो ओस्लो समझौते के बाद आप देखें कि पश्चिमी जो वेस्ट बैंक है और जो गाजा पट्टी क्षेत्र है, वहाँ पर प्रमुख रूप से आप देखें जो इजरायली नियंत्रण है वो काफ़ी हद तक कम हुआ। तो फिलिस्तीन की स्थिति को यहाँ पर आप देखें एक बेहतर रूप में मंजूरी जरूर दिखाई पड़ी। लेकिन यहाँ पर प्रमुख रूप से हम चर्चा क्या करने वाले हैं, चर्चा प्रमुख रूप से ये है कि हमास की जो स्थिति है वो ऐतिहासिक रूप में क्या लगातार हमास वहाँ पर मजबूत रहा है? तो हमास देखिए हमेशा मजबूत नहीं रहा है। अगर आप यहाँ पर ध्यान रूप से देखें तो कुछ इस तरह के बयान भी एक तरह से रहे हैं जिसके आधार पर प्रमुख रूप से आप देखें फिलिस्तीन को लेकर हमेशा इसराइल की तरफ से उतना समर्थन नहीं रहा है। जैसे अगर हम यहाँ पर इसराइल की बात करते हैं, अगर हम 1969 की देखिए 1967 का जो युद्ध था उसमें बड़े पैमाने पर इसराइल ने फिलिस्तीन के बड़े क्षेत्रों को अपने नियंत्रण में लिया। उसमें आप देखें चाहे हम गाजा पट्टी सिनाई के क्षेत्र की बात करते हैं या अगर हम गोलन हाइट्स की बात करें तो बड़े इलाके वेस्ट बैंक की बात करें वो उन्होंने एक तरह से इजिप्ट, जॉर्डन, सीरिया इनसे अपने नियंत्रण में लिया। तो इस युद्ध के अगर आप देखें दो साल पूरे होते हैं 1969 में, और उसी समय आप देखें यहाँ पर गोल्डा मेयर करके श्रम प्रधानमंत्री थे एक तरह से इसराइल की अगर हम बात करें तो इसराइल के जो एक तरह से लेबर मिनिस्टर थे उनकी तरफ से एक बयान 1969 में दिया गया था और उन्होंने ये कहा था कि वो फिलिस्तीन जैसे एक तरह से देश या फिलिस्तीन की बात को स्वीकार नहीं करते हैं। आप देखिए 1969 का ये कहा गया एक तरह से कथन है और 1967 के दो साल के बाद ये स्थिति बोली गई है, यानी जब बड़े पार्ट पर एक तरह से इसराइल ने नियंत्रण कर रखा है कहाँ का, फिलिस्तीन का। अब यहाँ पर आप देखें कि जो भी एक तरह से इसराइल की स्थिति है, माना यह जा रहा था कि जितना एक तरह से अरब इसराइल का बंटवारा था, अगर आप ये मैप देखें तो ये जो 1947 का प्लान था उसके अनुसार आप देखें तो माना यह जाता है कि लगभग प्रमुख रूप से जो युद्ध हुआ 1948 में अरब ने जो हमला किया इसराइल पर, उसके बाद माना यह जाता है कि जितना एक तरह से फिलिस्तीन को क्षेत्र मिलना था उसमें आप देखें उसकी तुलना में इसराइल ने अपनी जो क्षेत्र था उसमें 23 प्रतिशत वृद्धि कर ली। यानी मान लीजिए इसराइल को 100 किलोमीटर का एरिया मिलना था तो अरब इसराइल का जो उन्नीस सौ अड़तालीस उनचास का संघर्ष हुआ उन्होंने इसको बढ़ाकर 123 किलोमीटर कर लिया, यानी 23 प्रतिशत की अधिक क्षेत्र को नियंत्रण में इसराइल शुरुआत में ले चुका था, जो उन्नीस सौ अड़तालीस उनचास का अरब इसराइल संघर्ष हुआ था। और आगे की स्थितियों में आप देखें 1967 में तो उन्होंने वेस्ट बैंक जॉर्डन से ले लिया और पूर्वी यरूशलेम, मिस्र से गाजा पट्टी और सिनाई और सीरिया से गोलन हाइट्स। तीनों आप याद करके रखिए अच्छे से कि किन क्षेत्रों से कौन-कौन से भाग जुड़े हुए जिनको इसराइल ने 1967 में अपने नियंत्रण में लिया। तो यहाँ पर आप ये ध्यान रखें कि इसराइल के अलग-अलग फिलिस्तीन क्षेत्रों पर नियंत्रण की जो स्थिति है वो लगातार धीरे-धीरे विस्तारित हुई है। और 2005 के बाद आप देखें इसराइल के खिलाफ जो भी एक तरह संघर्ष की स्थिति, उसमें 2000 का जो समय है वो कहा जाता है कि दूसरा बड़ा विद्रोह या बड़ा कह सकते हैं कि एक रिवॉल्यूशन जिसको इंतिफादा कहा जाता है। और उसके बाद 2005 में आप देखें प्रमुख रूप से गाजा क्षेत्रों से, या अगर हम एक तरह से बात करते हैं जो उन्नीस सौ चौरानवे का ओस्लो समझौता था, उसका प्रभाव यह था कि पश्चिमी बैंक यानी वेस्ट बैंक का क्षेत्र था वहां से इसराइल धीरे-धीरे हटा।
तो आप ऐसा कह सकते हैं कि इसराइल कहीं ना कहीं एक तरह से पश्चिमी बैंक का जो भाग है, यानी ये जो क्षेत्र आपका है, इस क्षेत्र की अगर हम बात करें और साथ साथ अगर हम देखें जो गाजा पट्टी का क्षेत्र है, उन इलाकों पर कहीं ना कहीं नियंत्रण को लेकर एक तरह से जो फिलिस्तीन उनको नियंत्रण देने की प्रक्रियाओं में जा रहा था। लेकिन समस्या शुरू कहाँ से होती है? समस्या शुरू होती है हमास का एक तरह से प्रभाव यहाँ पर बढ़ना। तो अब ये ध्यान रखिए कि हमास का प्रभाव हमेशा रहा है, कोई ऐसा नहीं है। इसराइल की तरफ से आप देखें ये कहा जाता है कि वर्तमान में भी आप देखें कि ये बात बोली गई है, यानी तात्कालिक जो इसराइल के राष्ट्रपति हैं इजाक हर्जोग, उनके द्वारा आप देखें कि फिर से ये बात की गई है कि जो हम गाजा पर हमला कर रहे हैं तो हम पूरे गाजा क्षेत्र पर जो हमला कर रहे हैं तो हम पूरी कह सकते हैं कि क्षेत्र को एक सैन्य हमले का क्षेत्र मान रहे हैं, हम नागरिक जनसंख्या या आतंकवादी उनमें कोई अलगाव या कोई अलग नहीं कर रहे हैं। और ये डॉक्ट्रिन आप देखें दाहिया डॉक्ट्रिन के नाम से जानी जाती है, नाम ध्यान रखें, इस तरह के शब्द कभी-कभी UPSC पूछ लेता है। तो दाहिया डॉक्ट्रिन, दाहिया एक तरह से लेबनान का एक क्षेत्र है जहां पर इसराइल की तरफ से आप देखें हमला किया गया था और उस हमले में आप देखें उस समय के जो चीफ ऑफ जनरल स्टाफ थे जनरल गादी आइज़नकोट, उन्होंने दाहिया डॉक्ट्रिन के बारे में यह कहा था कि भाई इस डॉक्ट्रिन का मतलब यह है कि जैसे मान लीजिए कि ये क्षेत्र जहां पर इसराइल हमला कर रहा है और ये मान लीजिए कि सैन्य क्षेत्र है और ये मान लेते हैं कि जनसंख्या है यानी सामान्य जनसंख्या है, तो आइज़नकोट का यह कहना है कि दाहिया डॉक्ट्रिन ये कहती है कि भाई हम दोनों में कोई अंतर नहीं करेंगे, हम बराबर हमला करेंगे और पूरे क्षेत्र को पूरी तरह से नष्ट करेंगे। और इसी डॉक्ट्रिन को आप देखें वर्तमान जो इसराइल के राष्ट्रपति उन्होंने जो हमास का, हमास पर जो हमला किया जा रहा है, गाजा पर जो हमला किया जा रहा है, गाजा पर हमले के संदर्भ में भी यही बात बोली है कि हम दाहिया डॉक्ट्रिन के अनुसार जो, अब देखिए जिन्होंने इसे दिया था आइज़नकोट, वर्तमान में आप देखें तो वर्तमान नेतन्याहू सरकार में वो एक मंत्री भी हैं। तो इसी डॉक्ट्रिन के आधार पर एक काम हो रहा है और इसीलिए देखिए नागरिक जनसंख्या और जो आतंकी हमलों के क्षेत्र हैं हमास के, उनमें कोई अंतर नहीं दिख रहा है और इसीलिए आप देखें जान माल के बड़े पैमाने पर हानि हो रही है। तो इस डॉक्ट्रिन का जो उपयोग है वो भी काफ़ी हद तक हमास का खिलाफ जो कार्रवाई उसमें उपयोग किया जा रहा है। तो इसराइल का तो ये मानना है कि भाई आतंकवादी स्थितियों को हम एक तरह से न्यूट्रलाइज कर रहे हैं, लेकिन उसमें आम जनसंख्या की भी हानि हो रही है। तो हम अपने मुद्दे पर दोबारा वापस आते हैं। तो ये डॉक्ट्रिन यहाँ पर एक दिया गया था, इसे जरा ध्यान दीजिएगा, जो अभी भी उपयोग की जा रही है एक तरह से गाजा के क्षेत्रों से आतंकवादियों को हटाने के लिए। तो यहाँ पर अगर हम हमास की बात करते हैं, क्योंकि देखिए हमास को लेकर सबसे बड़ा जो हमला यहाँ पर हमास की तरफ से इसराइल के खिलाफ किया गया, आप देखें इसराइल के अगर हम दूसरे विश्व युद्ध की स्थापना के बाद से देखें, इससे बड़ा हमला इसराइल पर नहीं हुआ है। बड़ी संख्या में इसराइली नागरिकों की एक तरह से यहाँ पर मृत्यु हुई। तो हमास के संदर्भ में आप देखें कि हमास तो 1988 में अस्तित्व में ही आता है, इससे पहले क्या था? तो 1988 से पहले बहुत आश्चर्यजनक बात है कि हमास के पहले का जो संगठन था, क्योंकि हमास की स्थापना कब होती है 1988 में, उसके पहले अगर आप देखें तो इस्लामिक सेंटर के नाम से वो काम करता था और मुस्लिम ब्रदरहुड की एक शाखा था।
तो इस्लामिक सेंटर के रूप में काम करता था और आप देखें इसराइल ने इसको मान्यता दे रखा था, यानी हमास 1988 में बना, उसके पहले हमास इस्लामिक सेंटर के नाम से काम करता था और इसराइल की तरफ से इसे मान्यता दी गई थी और बड़े पैमाने पर वो अलग-अलग गतिविधियों के लिए, चैरिटी के लिए धन जुटाने के लिए अधिकृत किया गया था। यानी इसराइल का यहाँ पर कोई विरोध नहीं था इस्लामिक सेंटर के काम करने को लेकर, जब तक 1988 में इसका नाम बदलकर या इसको कह सकते हैं हमास के रूप में स्थापित नहीं किया गया। अब आप देखें 1988 के अगर हम पहले देखें, यानी हमास की स्थापना के पहले, तो प्रमुख रूप से अगर हम बात करते हैं फिलिस्तीन मुक्ति संगठन पीएलओ, और यहां पर अगर हम बात करते हैं प्रमुख रूप से यासर अराफात, तो उनका इसराइल सबसे ज्यादा विरोध करता है और उन पर लगातार एक तरह से आप देखें उनकी जो संगठन है उसके खिलाफ लगातार कार्रवाई हुई। तो ये आप ध्यान दें कि 1988 से पहले जब तक हमास अस्तित्व में नहीं आया था, पीएलओ की अगर हम बात करें फिलिस्तीन मुक्ति संगठन की, तो वो किसी तरह के बड़े कह सकते हैं कि युद्ध को लेकर या आतंकी हमले पर काम नहीं करते थे। वो सामान्य तौर पर फिलिस्तीन एक नए देश के अस्तित्व को लेकर संघर्ष कर रहे थे, कह सकते हैं काफी हद तक राजनीतिक संघर्ष था। थोड़ा बहुत कह सकते हैं कि कुछ आतंकी घटनाएं भी जरूर हैं, लेकिन ज्यादातर एक बड़ा कह सकते हैं कि एक ऐसा संघर्ष था जिसमें एक सामान्य प्रक्रिया के माध्यम से पीएलओ चाहता था कि भी फिलिस्तीन की स्थापना हो। लेकिन आप देखें कि 1988 के बाद जैसे जैसे हमास एक्टिव हुआ और आतंकी घटनाओं को धीरे धीरे बढ़ावा देने लगा, आप देखें पीएलओ को साइडलाइन करना एक तरह से इसने शुरू किया। और अंतिम रूप में हुआ क्या, अगर हम दो क्षेत्रों की बात करते हैं, वेस्ट बैंक, तो जो वेस्ट बैंक का क्षेत्र है वहीं पर आप देखें एक तरह से जो हम फतह संगठन की बात करते हैं वर्तमान का, वो रह गया, जो पीएलओ का एक तरह से कह सकते हैं अगला भाग है। तो जो शांतिपूर्वक काम करके संगठन काम कर रहा था वो केवल वेस्ट बैंक तक रह गया, जबकि हमास जो आगे कह सकते हैं काफी कठोर कार्रवाई कर रहा था इसराइल के खिलाफ, वो हमास आगे चलकर गाजा पट्टी के क्षेत्र पर नियंत्रण कर लेता है। तो धीरे धीरे हुआ क्या, धीरे धीरे हुआ ये कि जो संगठन शांतिपूर्वक काम करके एक तरह से वार्ता के माध्यम से प्रक्रिया करने में ज्यादा विचार कर रहा था, ज्यादा प्रभाव डाल रहा था, वो धीरे धीरे साइडलाइन हो गया वेस्ट बैंक तक और चरमपंथी संगठन के रूप में हमास का ज्यादा उभार हुआ 1988 के बाद। खासतौर से जब से चुनाव के बाद से हमास ने गाजा पट्टी के क्षेत्र पर एक प्रशासनिक नियंत्रण भी प्राप्त कर लिया। तो जब तक हमास का गठन 88 में नहीं हुआ था, उसके पहले क्या था? उसके पहले भी तो एक तरह संघर्ष चल ही रहा था। तो ये ध्यान रखें कि संघर्ष को लेकर कहीं ना कहीं इजराइल की तरफ से जो कार्रवाई है उसका गलत तरीके से उपयोग करके हमास ने अपने जो हित हैं उनको कहीं ना कहीं आगे बढ़ाया है। तो अंतिम रूप में यही बात सामने आती कि अगर इजराइल की एक तरह से स्थितियां कार्रवाई को लेकर इतनी कठोर नहीं होती तो शायद हमास को उतना एक तरह से कह सकते हैं प्रभाव बनाने का मौका नहीं मिलता। यानी अगर हम फतह संगठन की बात करते हैं, अगर आपने इसको बेहतर रूप में मजबूत किया होता, इसको फिलिस्तीन के मुद्दों में ज़्यादा एक तरह से वरीयता दिया होता, तो आप देखें हमास की तरफ फिलिस्तीन की जनसंख्या का झुकाव नहीं होता। मेन जो यहाँ पर कह सकते हैं असली जो बात है वो आप ये ध्यान दें।
तो कहीं ना कहीं इसराइल भी इसमें एक दोषी है कि फतह को उन्होंने कमज़ोर किया या फतह का जो प्रभाव फिलिस्तीनी जनसंख्या पर था वो उतना नहीं रहा, और वही कारण है कि हमास का एक उभार हुआ और हमास आतंकी कार्रवाई के माध्यम से फिलिस्तीन एक राज्य को लेकर स्थापना का जो कार्य है वो करना चाहता है। तो इसमें इसराइल को भी आपको कहीं ना कहीं एक दोषी बनाना पड़ेगा। अगला अगर हम पश्चिम एशिया में बड़ा कारक देखें तो वो आता है ईरान। देखिए ईरान के संदर्भ में आप देखें आज के समय में हमें ये दिखाई पड़ता है कि ईरान और साथ साथ अगर हम यहाँ पर दूसरी तरफ बात करते हैं इसराइल की, तो ये दोनों आपस में धुर विरोधी हैं, ये बात बिल्कुल सही है। लेकिन आश्चर्यजनक रूप से आप देखें कि 1979 में ईरान में आप देखें इस्लामिक क्रांति हुई, क्योंकि उसके पहले आप देखें ईरान में राजशाही का एक तरह से शासन था जो अमेरिका की समर्थक थी। तो 1979 में जो इस्लामिक क्रांति हुई, अगर आप देखें उस समय के वहाँ के जो सर्वोच्च नेता थे, अगर हम आयतुल्लाह खुमैनी की बात करें तो उनके नेतृत्व में इस्लामिक क्रांति हुई। तो ईरान में 1979 की जो इस्लामिक क्रांति है उसके पहले की अगर हम ईरान की बात करते हैं तो वहां पर आप देखें इसराइल की तरफ से ईरान के साथ में सहयोग किया जाता था। यहां तक कि यह कहा जा रहा था कि ईरान में बैलिस्टिक मिसाइल के उत्पादन को लेकर एक सेंटर भी खोला जाएगा। लेकिन जैसे ही इस्लामिक क्रांति होती है स्थितियां पलट जाती हैं, क्योंकि ईरान अब अमेरिका का समर्थक नहीं, एक तरह से अमेरिका का विरोधी बन जाता है। और ऐसी स्थिति में कहीं ना कहीं ईरान एक तरह से अपने आप को पूरे पश्चिम एशिया में एक बड़े शक्ति स्तंभ के रूप में उभारना चाहता है। तो आप देखें 1979 में स्थितियां बदल चुकी थी, यानी इस्लामिक क्रांति के बाद ईरान एक तरह से अमेरिका का विरोधी हो चुका था, या आप ऐसा कह सकते हैं कि इसराइल का भी एक तरह से वो विरोधी हो चुका था। लेकिन एक इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि अगर हम बात करते हैं 1980-88 का ईरान इराक युद्ध, इस ईरान इराक युद्ध में आप देखें इसराइल की तरफ से ईरान को हथियारों की आपूर्ति भी की गई थी। तो आप देखें 1979 की इस्लामिक क्रांति के बाद भी ईरान अमेरिका का विरोध दिखा रहा था। यहाँ तक कि देखिए कि उनकी एम्बेसी के लोगों को बंधक बना के ईरान में रखा गया था तेहरान में। लेकिन उसके बाद की स्थिति में इसराइल जब इराक और ईरान का युद्ध होता है उसमें एक तरह से सैन्य समर्थन दे रहा था किसको, ईरान को। तो स्थितियां बदली क्यों? स्थितियां बदली एक तरह से आप देखें कि फिलिस्तीनियों के बीच में ईरान का बहुत बड़ा प्रभाव नहीं था। लेकिन सबसे बड़ी समस्या ये है कि ओस्लो का समझौता जो हुआ था, देखिए ओस्लो समझौते के अनुसार गाजा पट्टी वेस्ट बैंक का जो क्षेत्र था वहां पर फिलिस्तीनी नियंत्रण की स्थिति को मजबूत करना था, लेकिन ये बड़े पैमाने पर हुआ नहीं। गाजा पट्टी का जो कह सकते हैं घेराव है वो इसराइल लगातार करता रहा। तो ये कहा जाता है कि ओस्लो समझौते को सही से लागू नहीं किया गया और इसने लोगों के बीच में हमास का एक तरह से जो कद है वो बढ़ा दिया। और अभी हमने चर्चा किया कि अगर हम फतह की बात करते हैं, ये संगठन धीरे धीरे पीछे होता गया और हमास सुपीरियर हो गया। तो ईरान का प्रभाव क्यों बढ़ा? क्योंकि आप ध्यान रखें, चाहे हमास की बात करें या हिजबुल्लाह की बात करें, इन संगठनों को अप्रत्यक्ष रूप में ईरान का एक समर्थन है।
तो ईरान यहाँ पर अपनी स्थिति को मजबूत क्यों करना चाहता है? क्योंकि ध्यान रखें कि पश्चिम एशिया में ईरान का जो मेन संघर्ष है वो सऊदी अरब के साथ चलता है और उस आधार पर कहीं ना कहीं सऊदी अरब को इसराइल के साथ में, कतर, बहरीन जितने भी देश हैं, इन सब के साथ में आप देखें अब्राहम अकॉर्ड में एक जोड़ने की प्रक्रिया चल रही थी। देखिए सऊदी अरब इसमें नहीं शामिल था, लेकिन सऊदी अरब इसराइल के बीच में बैकडोर बैठकें चल रही थी और ये हमला ना होता तो जल्द शायद इस तरह के समझौते हो भी सकते थे, लेकिन वो स्थिति नहीं आ पाई क्योंकि उसके पहले ही हमास का आतंकी हमला हो गया सात अक्टूबर को। तो अब ये ध्यान रखिए कि अब्राहम समझौते ने कहीं ना कहीं ईरान को बिल्कुल कह सकते हैं साइडलाइन कर दिया था, क्योंकि अगर अरब देश इसराइल के साथ मिल गए तो ये सब मिलकर ईरान को बिल्कुल कह सकते हैं अकेला कर देंगे, बिल्कुल ईरान विरोध में आ जाएगा और पूरी तरह अरब इसराइल एक साथ है। अभी क्या है कि अरब देश ईरान के साथ कभी-कभी हो सकते हैं इसराइल के विरोध के लिए, लेकिन अब्राहम अकॉर्ड अगर सक्सेसफुल हो जाता तो ईरान यहाँ पर अकेला पड़ जाता। तो कहीं ना कहीं ये जो आतंकी हमला हुआ है, इसने डोनाल्ड ट्रंप, जो बिडेन का जो भी काम किया गया था अब्राहम अकॉर्ड में, उसको लगभग जीरो पर ला दिया है। क्योंकि आप देखें अभी हाल फिलहाल में चाहे बहरीन की बात करें, मोरक्को की बात करें, अब्राहम अकॉर्ड के देश हैं, इन्होंने अपने यहाँ से जो दूतावास है, वहाँ के जो दूत हैं, उनको इसराइल से वापस बुला लिया है। तो आप देखें बहुत लंबे समय तक जो अरब देश हैं वो इसराइल के विरोध की स्थिति को नहीं लाएंगे, ऐसा नहीं होगा। तो जैसे जैसे संघर्ष खिंचेगा अरब देशों का विरोध इसराइल के लिए बढ़ेगा और मोरक्को, बहरीन के द्वारा अपने दूतावास से दूतों को वापस बुलाने की जो स्थिति इसराइल की है वो इसी की ओर इशारा करती है। तो पश्चिम एशिया में आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा कि ईरान एक बड़ी कह सकते हैं पावर के रूप में, एक सेंटर के रूप में एस्टेब्लिश है और इस संघर्ष ने कहीं ना कहीं अरब इसराइल की संघर्ष की स्थिति को बढ़ाया है। इससे ईरान को अप्रत्यक्ष रूप में काफी लाभ है। एक और यहाँ पर समस्या है, वो है पड़ोसी देशों के साथ में। देखिए पड़ोसी देशों में आप देखें किसी के साथ भी, यहाँ पर जैसे अगर हम फिलिस्तीन के साथ में देखें, जैसे इजिप्ट की बात करते हैं, मिस्र की बात करते हैं, तो मिस्र ने आप देखें कि सीरिया के साथ मिलकर 1973 का योम किप्पुर युद्ध एक तरह से छेड़ा था, किसके खिलाफ? इसराइल के खिलाफ। तो यहाँ पर आप ध्यान रखें कि जो छह देश हैं, यानी मिस्र, जॉर्डन, संयुक्त अरब अमीरात, बहरीन, सूडान और मोरक्को, ये अब्राहम अकॉर्ड में जुड़े। लेकिन उसके बाद भी आप देखें कि माना यह जाता है कि इसराइल के जो पड़ोसी देश हैं उनके साथ वो स्थिति उतने मजबूत स्तर पर नहीं है। जैसा अभी हमने बात करी कि हम चाहे बहरीन की बात करें या हम बात करते हैं अगर हम मोरक्को की, देखिए मोरक्को अफ्रीकी देश है लेकिन अरब देशों का एक हिस्सा ही माना जाता है। इन दोनों देशों ने दूत को अपने वापस बुला लिया इसराइल से। तो ये क्या दिखा रहा है कि जो भी आपके साथ समझौते में जुड़े देश थे वो लंबे समय तक आपके लिए साथ आपके साथ जुड़े रहेंगे, आपके लिए एक तरह से कार्य कर पाएंगे, ऐसा नहीं है। इसी के साथ साथ देखें चाहे हम सीरिया की बात करें, लेबनान की बात करें, लेबनान से आप देखें हिजबुल्लाह के हमले लगातार उत्तरी इसराइल के क्षेत्रों में हो रहे हैं अभी भी। तो ये सब दिखा रहा है कि जो पड़ोसी देश है उनके साथ जो स्थिति है वो इसराइल की बहुत बेहतर नहीं है। तो वहां पर इसराइल में एक तरह से कहीं ना कहीं एक स्थिति उसको नियंत्रित करना पड़ेगा।
और सारे हमारे डिस्कशन का कह सकते हैं अंतिम जो निष्कर्ष जो मैंने शुरुआत में बताया था और पहले आर्टिकल में ये बात बोली थी कि फिलिस्तीन का जो मुद्दा है वो आप अरब इसराइल की समस्या के साथ में ना जोड़िए, ये इसराइल फिलिस्तीन की समस्या सबसे बड़ी है। तो अरब इसराइल को विवाद को हल करने के लिए अमेरिका लगातार काम कर, अब्राहम अकॉर्ड तक करा दिया, लेकिन आपने फिलिस्तीन इसराइल की समस्या को लेकर क्या किया या वैश्विक शक्तियों ने उसके लिए क्या किया? तो कुछ आपने ऐसा कुछ खास तो किया नहीं। और इसने फिलिस्तीन के पूरे मुद्दे में कहीं ना कहीं हमास को मजबूती दे दी, क्योंकि वो फिलिस्तीन की जनता को ये बताने में सफल रहा कि जो अरब इसराइल की ये दोस्ती हो रही है अब्राहम अकॉर्ड के माध्यम से, इसमें फिलिस्तीन के मुद्दे को सेंटर में, केंद्र में नहीं रखा जा रहा है। और इस आधार पर कहीं ना कहीं ये जो हमला है, ये जो आतंकी हमला हमास का हुआ इसराइल पर, ये पूरी पश्चिम एशिया की समस्या को दोबारा कह सकते हैं विश्व के सामने ला देता है। क्योंकि अब्राहम अकॉर्ड के माध्यम से सब कुछ कह सकते हैं कि फील गुड जैसा दिख रहा था कि सब कुछ अच्छा है पश्चिम एशिया में, लेकिन आप देखिए एक आतंकी हमला हुआ और सारे एक तरह से कह सकते हैं अलग अलग देशों के संबंध वो स्पष्ट होकर सामने आ रहे हैं। और ये संघर्ष आगे खिंचेगा तो ये संबंध और स्पष्ट रूप में दिखाई पड़ेंगे। तो अरब इसराइल की समस्या पश्चिम एशिया में समस्या नहीं है, समस्या की जड़ है कहां पर? फिलिस्तीन। और वहीं पर एक तरह से काम करने की आवश्यकता है और शायद उसको लेकर उतनी सीरियसनेस नहीं रही है, और वही एक बड़ा कारण है कि यह संघर्ष अभी भी बड़े पैमाने पर पश्चिम एशिया में पूरी समस्या का केंद्र बिंदु बना हुआ है। चलिए तीसरे आलेख को देख लेते हैं, मुख्य परीक्षा का अंतिम आलेख है और ये बायोस्फीयर रिजर्व के संदर्भ में है। आप देखें यहाँ पर ये डेट आपको जरा ध्यान रखनी पड़ेगी, यानी आज की डेट अगर हम देखें तो जो 3 नवंबर है, पिछले साल इसको शुरू किया गया था 2022 में, तो ये दूसरा आपका साल है जब जैव मंडल यानी जिसको हम बोलते हैं इंटरनेशनल यानी वर्ल्ड बायोस्फीयर रिजर्व डे, तो विश्व जैवमंडल दिवस के रूप में इसे मनाया जाता है। विश्व जैवमंडल दिवस के रूप में इसे पिछले साल से मनाना शुरू किया गया 3 नवंबर को, और आज भी आप देखें तो इसकी दूसरी एक तरह से आप कह सकते हैं दूसरी वर्षगांठ या दूसरा वर्ष है। तो दूसरा वर्ष आपका विश्व जैवमंडल दिवस को लेकर एक मनाया जा रहा है और इसी आधार पर जैवमंडल या जो बायोस्फीयर रिजर्व है उनका क्या महत्व है वो आर्टिकल में प्रमुख रूप से बताया गया है। देखिए अगर हम यहाँ पर बात करते हैं तो पहले अगर हम इस प्रोजेक्ट की बात करें खासतौर से जिसके संदर्भ में प्रमुख रूप से चर्चा की जा रही है, तो अगर हम एक परियोजना देखें तो यूनेस्को के द्वारा ये 1971 में शुरू की गई थी, जिसको हम बोलते हैं मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम, और ये यूनेस्को की तरफ से प्रारंभ की गई थी। और इसके माध्यम से आप देखें कोशिश ये थी कि एक तरह से जो भी कह सकते हैं कि हमारे प्रमुख रूप से जो पारिस्थितिकी क्षेत्र हैं वो कहीं पर भी हो सकते हैं, वो अफ्रीका महाद्वीप में कह सकते हैं जो घने वर्षा वन है वहाँ के क्षेत्र हो सकते हैं, या रेगिस्तानी क्षेत्र हो सकते हैं, या अमेजन के वर्षा वन हो सकते हैं, या कह सकते हैं कि ऊंचे पर्वतीय क्षेत्रों के जो एल्पाइन क्षेत्र वहाँ हो सकते हैं, कहीं पर भी आपका, या समुद्री क्षेत्र है वो हो सकता है। तो यहाँ पर आप देखें इस परियोजना के माध्यम से जो जैवमंडल घोषित किए गए उन जैवमंडल में आप देखें पूरी तरह से पर्यावरण संरक्षण की बात की गई।
लेकिन ये प्रोग्राम थोड़ा सा यूनिक था। यूनिक किस लिए था? यूनिक इसलिए था कि पहला लक्ष्य तो ये था कि ठीक है, पर्यावरण संरक्षण की जो स्थितियां हैं उनको मजबूत किया जाए, उसके लिए काम करना, ये तो पहला लक्ष्य था ही। दूसरा यह था कि मानव प्रकृति का जो संबंध है वहां पर भी एक ध्यान दिया जाए, क्योंकि आप देखें पूरी तरह से आप मानव को प्रकृति से कट करके आप सोचे प्राकृतिक संरक्षण कर पाएंगे, वो संभव ही नहीं है। जैसे अगर हम भारत के पश्चिमी घाट की बात करें तो आप लोगों को और शामिल करें, अगर लोगों को एक तरह से किसी योजना में शामिल करते हैं तो किसी भी तरह के संरक्षण की स्थितियां अपने आप मजबूत हो जाएंगी। भाई कहीं पर जंगल कट रहा है या कहीं पर मान लीजिए समुद्र का प्रदूषण बढ़ रहा है, तो उन सब में आम लोगों का योगदान भी तो होता है। अगर वो थोड़े जागरूक हैं तो इस तरह के प्रदूषण की स्थितियों को वो काफ़ी हद तक रोकेंगे। कुछ ऐसे एग्जाम्पल भी दिए गए हैं, जैसे यहाँ पर अगर मैं एक एग्जाम्पल देखें तो यहाँ पर एक एग्जाम्पल दिया गया प्रमुख रूप से अगर आप देखें तो दूसरी वर्षगांठ पर आप देखें वर्ल्ड बायोस्फीयर रिजर्व डे पर ये जो स्थिति है उसमें अगर हम यहाँ पर देखें जो कुछ काम किए गए हैं लोकल लेवल पर, स्थानीय स्तर पर, तो अगर हम जैसे सुंदरवन की बात करते हैं तो सुंदरवन जो हमारा जैव मंडल है पश्चिम बंगाल के क्षेत्र में, वहां पर आप देखेंगे जो स्थानीय एक तरह से लोग हैं उनको प्रमुख रूप से जो मैंग्रोव के जंगल है उनको संरक्षित करने के लिए एक तरह से इसमें शामिल किया गया है। इसी तरीके से अगर हम गल्फ ऑफ मन्नार की बात करें तो वहां पर जो स्थानीय समुदाय, खासतौर से अगर हम महिलाओं की बात करें, उनको शामिल किया गया है और उनके साथ में आप देखें स्व सहायता समूह बनाए गए हैं और युवाओं को शामिल करके इको टूरिज्म यानी पारिस्थितिकी जो पर्या जो पर्यटन की स्थितियां हैं उसको मजबूत किया गया है। तो स्थानीय समुदाय को शामिल करके एक तरह से बेहतर रूप में काम हो सकता है। तो ये आप ध्यान रखें कि ये जो आपका बायोस्फीयर रिजर्व के संदर्भ में परियोजना है यूनेस्को की, इसमें केवल ऐसा नहीं है कि यहाँ पर केवल हम पर्यावरण संरक्षण करेंगे, हम मानव प्रकृति के संबंध को भी एक तरह से उपयोग करके संरक्षण की स्थितियों को आगे बढ़ाएंगे। यहाँ पर एक और एग्जाम्पल दिया गया, अगर हम यूनेस्को मिशेल बेतसे अवार्ड की बात करें जो बायोस्फीयर रिजर्व मैनेजमेंट 2023 के लिए एक तरह से दिया गया है, और ये पुरस्कार आप ध्यान रखें नाम UNESCO Michel Bettesey award for biosphere reserve management 2023, और ये gulf of Mannar biosphere reserve trust को दिया गया है। और इन्होंने क्या किया है, इन्होंने प्लास्टिक चेक पॉइंट बनाए हुए हैं, यानी एक तरह से गल्फ ऑफ मन्नार के आसपास के जो क्षेत्र में रहने वाले लोग हैं उनको एक तरह से आप कह सकते हैं कि एक जागरूक नागरिक के रूप में प्लास्टिक चेक पॉइंट बनाकर दिया गया है कि भाई जो भी लोग गल्फ मन्नार के यानी मन्नार की खाड़ी के आसपास के क्षेत्रों में पर्यटन के रूप में या किसी भी तरह से घूमने आते हैं तो जांच की जाए कि भाई उनके पास प्लास्टिक की बोतल ऐसा कुछ तो नहीं है, क्योंकि वो प्लास्टिक बोतल अगर वो यूज़ करके थ्रो करेंगे तो अंतिम रूप में वो समुद्र में पहुंचेगा। तो आप देखें कि इस तरह के जो प्लास्टिक चेक पॉइंट है वो प्लास्टिक प्रदूषण की जो स्थितियां हैं उसको कहीं ना कहीं रोकते हैं। फिर से जन भागीदारी, तो बायोस्फीयर रिजर्व में आप देखें इस तरह का प्रमुख रूप से एक काम किया गया कि मानव प्रकृति संबंधों को भी यहाँ पर ध्यान दिया जाए। वैसे अगर हम बात करते हैं जब किसी भी तरह से मैन बायोस्फीयर रिजर्व परियोजना में, तो जो हमारे जैवमंडल होते हैं उसमें आप देखें प्रमुख रूप से जो तीन भाग हैं वो एक तरह से इसमें शामिल किए जाते हैं। सबसे केंद्रीय भाग आप देखें, ये जो लाइट आपका पिंक कलर का है, अगर हम सबसे सेंटर भाग की बात करते हैं तो ये कोर एरिया कहलाता है।
तो ये कोर क्षेत्र कहलाता है। और जब हम कोर एरिया की प्रमुख रूप से बात करते हैं तो यहाँ पर आप देखें कि यहाँ पर जैसे मतलब केवल एक तरह से निगरानी करने का तंत्र हो सकता है। तो किसी भी बायोस्फीयर रिजर्व का जो कोर एरिया है वहां पर किसी भी तरह की आप देखें मानवजन्य किसी भी तरह की कृत्रिम एक तरह से जो क्रियाएं हैं वो अलाउड नहीं की जाती हैं। जैसे मान लीजिए किसी भी तरह का पर्यटन या अन्य प्रकार की सुविधा है वो वहां पर डेवलप नहीं की जाती है। वहां पर मॉनिटरिंग या निगरानी करने के लिए तंत्र जरूर बनाया जाता है। तो पहला भाग तो आपका कोर एरिया हो गया। उसके बाहर आप देखें <coughs> सॉरी, उसके बाहर अगर हम इस क्षेत्र की बात करते हैं तो ये जो भाग है वो आपका कहलाता है बफर एरिया। तो इसके बाहर आप देखें कि एक तरह से कोर एरिया के बाहर का जो भाग है वो क्या कहलाता है, वो कहलाता है बफर क्षेत्र। बफर क्षेत्र का मतलब यह है कि आप देखें कि यहां पर प्रमुख रूप से देखें तो यहां पर हम बात करें पर्यटन की, तो पर्यटन की जो स्थितियां हैं वो एक तरह से यहां पर कुछ हद तक अनुमति दी जाती है। इसी के साथ साथ देखें कि शिक्षा और प्रशिक्षण की जो स्थिति है उसके संदर्भ में कोई अनुसंधान करना है, कोई मान लीजिए पर्यावरण की क्षति कितनी है उसके बारे में कोई जांच करनी है, तो इस तरह का शिक्षा या जो प्रशिक्षण का भाग है वो प्रमुख रूप से यहाँ पर डेवलप करने की अनुमति दी जाती है। साथ साथ अगर हम बात करें जो रिसर्च स्टेशन है वो डेवलप करके यहाँ पर एक तरह से काम किया जा सकता है कि भाई पर्यावरण संरक्षण की स्थितियाँ क्या हैं। साथ साथ अगर आप देखें तो यहाँ पर कुछ मानव बसाव की स्थितियां भी आपको दिखाई पड़ेंगी। अगर हम यहाँ पर प्रमुख रूप से बात करते हैं किसकी, अगर हम प्रमुख रूप से बात करते हैं जो हमारा बफर जोन है, इसके बाहर का जो एरिया है वो आपका एक तरह से क्या है, वो ट्रांजिशन जोन है, यानी जो बाहर का क्षेत्र है इसके बाहर का पार्ट है। और वहां पर आप देखें जो भी अलग अलग प्रकार की मानव गतिविधियां उसको नियंत्रित रूप में करने की अनुमति दी जाती है। तो यहाँ पर हम कर क्या रहे हैं, कर ये रहे हैं कि जो सबसे सेंटर भाग है वहां पर पेड़ पौधे जीव जंतुओं की जो भी प्रजातियां उनको हम पूर्ण संरक्षण दे रहे हैं, कठोर रूप में काम कर रहे हैं, जिससे कि किसी भी तरह का एक जो एंथ्रो एंथ्रोपोजेनिक या मानव जनित जो कार्य है वो ना हो पाए, जिससे संरक्षण बेहतर हो पाए। उसके बाहर बफर जोन में कुछ अनुमति दी जा रही है अनुसंधान विकास को लेकर, कुछ मानव बस्तियां भी हैं, पर्यटन की स्थितियों को लेकर, इको टूरिज्म को लेकर बढ़ावा दिया जा रहा है। और ट्रांजिशन जोन में अन्य प्रकार के जो विकास है उनको लेकर एक तरह से अनुमति दी जा रही है। तो ये जो तीन क्षेत्र हैं उनमें जैवमंडल को एक तरह से बांटकर जैवमंडल की जो प्रक्रिया है वो पर्यावरण संरक्षण और मानव प्रकृति कह सकते हैं जो संबंध है उसको मजबूत करने का प्रयास है। क्योंकि आप देखें पूरी तरह से मानव को अलग करके, क्योंकि बहुत सारे ऐसे क्षेत्र हैं जैसे अगर हम अपनी जो भी कह सकते हैं कि हमारे ट्राइबल पॉपुलेशन है वो अगर हम देखें तो वो जंगल के क्षेत्र पर काफ़ी हद तक निर्भर करते हैं। वो चाहे अपनी अगर आजीविका की बात करें, रहने रहने की सुविधाओं के लिए, या पूर्ण रूप में हो सकता है कि वो केवल जंगल के क्षेत्रों में ही रहते हैं।
तो उनके हितों का आप संरक्षण कैसे करेंगे? क्योंकि अगर आपने बफर एरिया डिक्लेयर कर दिया तो वहां पर, या मान लीजिए कोर एरिया का भाग है, तो वो सारा जो भाग है वो आपके नियंत्रण में है। तो कोर एरिया में अगर मान लीजिए किसी भी तरह की ऐसी गतिविधि है जो आर्टिफिशियल रूप में की जा रही है तो उसको रोका जाएगा। अन्यथा अगर घने जंगलों के क्षेत्र में किसी भी तरह से जनजाति या अन्य प्रकार की कह सकते हैं कि पुरानी जो भी जनसंख्या रह रही है तो उनके संरक्षण की स्थितियां भी साथ साथ बनती हैं। तो ये ध्यान रखें कि मानव प्रकृति जो संबंध है उसको बायोस्फीयर रिजर्व में काफी हद तक मजबूत किया गया है। यहाँ पर अगर हम वर्तमान के आंकड़े देखें तो यूनेस्को के अनुसार 134 देशों में 748 <coughs> जैव मंडल हैं वो एक तरह से घोषित हैं, जिसमें आप देखें 22 ऐसे हैं जो ट्रांस ट्रांस बाउंड्री हैं। मतलब जैसे मान लीजिए यहाँ पर ए देश है और बी, और ये पूरा जैव मंडल है, तो ऐसे 22 जैव मंडल हैं जो कह सकते हैं एक से ज़्यादा देशों में जो उनकी सीमा फैली हुई है। तो इस तरह के 22 आपके वैश्विक स्तर पर जैव मंडल हैं। भारत की अगर हम बात करें तो आप देखें 134 देशों में लगभग 250 मिलियन आबादी है वो इन जैवमंडल के आसपास के क्षेत्रों में रहती है और वो जैवमंडल में जो भी कार्य किया जा रहा है उससे प्रभावित होती है। तो पर्यावरण संरक्षण में कहीं ना कहीं इनको लेकर भी एक तरह से यहाँ पर इस मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम में यूनेस्को एक तरह से साझेदारी करता है। <coughs> भारत ने आप ध्यान रखें कुल मिलाकर 18 ऐसे स्थल हैं जिनको जैवमंडल या बायोस्फीयर रिजर्व का दर्जा दिया गया है, जिसमें से 12 हैं जो यूनेस्को की तरफ से आप देखें कि एक तरह से संरक्षित हैं। तो 18 में से 12। अब यहाँ पर आपके लिए कुछ प्रश्न है। पहला प्रश्न ये कि भारत का जो प्रथम बायोस्फीयर रिजर्व है जिसको एक तरह से एक जैवमंडल का दर्जा दिया गया खासतौर से यूनेस्को की तरफ से, वो कौन सा है वो आप बताइए। दूसरा आपको कमेंट बॉक्स में ये बताना है कि भारत का कौन सा राज्य है जहां पर सबसे ज्यादा एक तरह से जैवमंडल या बायोस्फीयर रिजर्व स्थित है। और तीसरा, सबसे अंतिम भारत का घोषित कौन सा बायोस्फीयर रिजर्व है। साथ साथ आपको ये बताना है कि भारत का सबसे बड़ा और भारत का सबसे छोटा बायोस्फीयर रिजर्व कौन से है। तो ये बायोस्फीयर रिजर्व या जैव मंडल के संदर्भ में कुछ प्रश्न है वो आपको यहाँ पर इसके उत्तर देने, आप सभी कमेंट बॉक्स में इसका उत्तर दीजिएगा। यहाँ पर देखिए मैंने इमेज आपको दे दिया है, आप जितने भी जैवमंडल अट्ठारह उनको यहाँ पर लोकेट कर सकते हैं। तो मैप में जरूर देखिए कहाँ कहाँ है, राज्य किसमें कितने हैं, उसका अनुमान भी आप यहाँ से लगा पाएंगे। साथ साथ आप देखें ये बारह जैवमंडल दिए गए, मतलब Nilgiri, gulf of Mannar, Sundarban, Nanda Devi, Nokrek, Pachmarhi, Simlipal, great great Nicobar, Achanakmar, Amarkantak, Agasthyamalai, Kanchenjunga और पन्ना। ये आप देखें 18 में से 12 हैं जिनको एक तरह से यूनेस्को की तरफ से आप देखें जैवमंडल एक संरक्षित स्थल पर इनको दर्जा है। तो ये कुछ पॉइंट आपके इसमें प्री के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, उसे आप ध्यान रखें। और जो मैंने आपसे प्रश्न पूछे वो कमेंट बॉक्स में आप जरूर दीजिएगा।
तो जहां तक महत्व की बात करें तो महत्व प्रमुख रूप से यही है कि मानव गतिविधियों के एक तरह से फलने फूलने की स्थितियां भी हैं, पर्यावरण संरक्षण। तो उस आधार पर बड़े पैमाने पर जैव मंडल संरक्षण को काफी महत्वपूर्ण माना जाता है पूरी पृथ्वी पर पर्यावरण संरक्षण और मानव के विकास के लिए। क्योंकि आप ध्यान रखें कि जैव विविधता की सुरक्षा और प्राकृतिक संसाधन का जो सतत उपयोग है वो करने के लिए आपको स्थानीय समुदाय को शामिल करना पड़ेगा। जैसा हमने बात किया गल्फ ऑफ मन्नार में महिलाओं के आधार पर आप देखें प्लास्टिक चेक पॉइंट बनाए गए, युवाओं को शामिल करके इको टूरिज्म को बढ़ावा दिया जा रहा है। तो ये सब क्या है, ये एक तरह से सतत विकास की स्थितियों को दर्शाता है। अब ये भी ध्यान रखें कि जो जैव मंडल है, जो बड़े पर्यावरणीय एक तरह क्षेत्र है, तो घने जंगलों के क्षेत्र भी हैं, तो ये बड़े पैमाने पर आप देखें कार्बन सिंक के लिए भी काम करते हैं। देखिए कार्बन सिंक का मतलब ये है जो वायुमंडल की CO2 है उसको एक तरह से एब्जॉर्ब करने के क्षेत्र, जैसे अगर हम अमेजन के वर्षावनों की बात करें या कांगो बेसिन के वर्षावनों की बात करें, तो उसी तरह के कार्बन सिंक के रूप में अलग-अलग देशों में जो बायोस्फीयर रिजर्व है वो भी काम करते हैं। तो अगर आप वैश्विक स्तर पर आप देखें सात सौ, सात सौ से ज़्यादा बायोस्फीयर रिजर्व हैं, तो अगर इस तरह के रिजर्व बनाए जाते हैं, संख्या इनकी बढ़ती है, तो आप देखें बड़ी संख्या में इस तरह के जो कार्बन सिंक हैं वो वायुमंडलीय CO2 के एक तरह से एब्जॉर्प्शन या उसके अवशोषण करने की स्थितियों को भी बढ़ाएंगे। तो आप देखें पर्यावरण संरक्षण के लिए अप्रत्यक्ष रूप में जो जैव मंडल है वो बड़ा कहीं ना कहीं सहयोग देते हैं। तो ये अलग-अलग जो पक्ष हैं उनको ध्यान रखने की आवश्यकता है जो जैव मंडल के संदर्भ में है, जो हमने चर्चा की है। चलिए अब हमने प्रीलिम्स के टॉपिक पर आ जाते हैं और सबसे पहला अगर हम प्रीलिम्स का टॉपिक देखें तो यहाँ पर ये इमेज देखकर आप अनुमान लगा सकते हैं, खासतौर से दिल्ली एनसीआर का जो क्षेत्र है, फिर से आप देखें कि वायु प्रदूषण की जो कठोर स्थिति है उसका एक तरह से सामना कर रहा है। और आप देखें पीछे के आर्टिकल में हमने एक बार चर्चा भी किया था कि किस तरह से जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है वो प्रमुख रूप से चेक किया जाता है अलग-अलग मानक के आधार पर, और ये देखा जाता है कि जैसे जैसे वायु गुणवत्ता खराब होती है आप देखें उसमें लेवल बढ़ता जाता है। उसमें आप देखें अलग-अलग रंग के आधार पर कोडिंग भी की जाती है। तो यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि जो वायु की गुणवत्ता दिल्ली एनसीआर के क्षेत्र वहां पर आप देखें सिवियर यानी काफी खराब स्थिति में एक तरह से पहुंच गई है। और इसके बड़े कारण के रूप में आप देखें पराली को प्रमुख रूप से उत्तरदायी माना जाता है। पराली आप देखें कि जो भी अगर आप धान की कटाई के बाद आप देखें कि और भी जो फसलें एक तरह से कट रही होती हैं, अगर हम खरीफ की बात करते हैं तो खेतों में जो बचा हुआ भाग है उसको किसान जला देते हैं और आप देखें उसके आधार पर जो स्मोक या धुआं निकलता है, और आप देखें ये एक तरह से सर्दियों का समय है, तो नवंबर साथ साथ दिसंबर जनवरी अगर हम महीनों में देखें खासतौर से तो ये ऐसे तीन चार महीने रहते हैं जहां पर इस तरह से प्रदूषण की स्थितियां दिल्ली एनसीआर में काफ़ी बढ़ जाती हैं और पराली उसके लिए एक बड़ा कह सकते हैं कारण माना जाता है। अब देखें हरियाणा पंजाब में इसको लेकर या प-, दिल्ली में अगर आप देखें इसके रोक, रोकने को लेकर बड़े बड़े काम किए गए, बहुत सारे ऐसी बातें की गई कि भाई इसको रोकने के लिए प्रयास किए गए, काफ़ी हद तक ये रोका है। लेकिन आप देखें पराली के बारे में आप इमेज देख ही सकते हैं कि इसको लेकर बहुत रोक की स्थिति नहीं है।
देखिए, पराली को आप तभी रोक सकते हैं जब उसका वैकल्पिक साधन आप किसान को देंगे, और वो स्थिति अभी बड़े पैमाने पर नहीं है, तो किसान के पास इसको जलाने के अलावा वैकल्पिक स्थिति नहीं दिखती है। और ये दिल्ली एनसीआर के क्षेत्र में कहीं ना कहीं प्रदूषण की जो स्थिति है उसको एक तरह से बढ़ाता है। और इसी आधार पर अगर आप देखें, यहाँ पर एक संगठन काम करता है जिसको हम बोलते हैं commission for air quality management in national capital region and adjoining area, जिसको हम सी ए क्यू एम के नाम से जानते हैं। तो ये जो राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र और निकटवर्ती क्षेत्रों में वायु गुणवत्ता प्रबंधन आयोग है, इसकी तरफ से आप देखें ग्रेडेड रेस्पॉन्स एक्शन प्लान यानी ग्रैप को एक तरह से लागू किया जाता है। यानी जैसे जैसे वायु की गुणवत्ता को लेकर स्थितियां एक तरह से खराब होती हैं, ये अलग अलग उपाय सुझाता है, उन उपायों को करना होता है। तो इस आयोग की तरफ से आप देखें प्रमुख रूप से कोशिश ये की जाती है कि जो वायु की गुणवत्ता है उसके अनुसार क्या सुधार किए जा सकते हैं कि जिससे गुणवत्ता और खराब ना हो। तो अगर हम यहाँ पर इस रेस्पॉन्स की बात करें तो इसको हम अलग-अलग प्रमुख रूप से चार कैटेगरी में बांट सकते हैं। पहली अगर हम देखें कि एयर क्वालिटी अगर पुअर है, मतलब खराब है, तो ऐसी स्थिति के लिए प्रमुख रूप से क्या बोला गया है, अगर यहाँ पर एयर क्वालिटी खराब है तो प्रमुख रूप से आप देखें ये कहा जाता है कि जो पुराने एक तरह से डीजल या पेट्रोल व्हीकल है उनको कहीं ना कहीं एक तरह से रोकने की स्थितियां बनती हैं। मान लीजिए कि पुअर से वेरी पुअर कैटेगरी में चला जाता है, तो यहाँ पर जो भी हॉट स्पॉट है, जैसे मान लीजिए कोई इंडस्ट्री है जहाँ, तो इंडस्ट्री को एक तरह से रोकने का प्रयास किया, या कंस्ट्रक्शन के क्षेत्र है, तो जो भी ऐसे हॉट स्पॉट है जो वायु गुणवत्ता को खराब करते हैं उनको प्रमुख रूप से टारगेट किया जाता है। साथ साथ जो डीजल जनरेटर है या अन्य क्षेत्रों में जो भी इस तरह के डीजल जनरेटर एनसीआर में काम कर रहे हैं उनको एक तरह से रेगुलेट या उनको नियमों के अंतर्गत काम करने के लिए लाया जाता है। अगर मान लीजिए सेवियर, जो अभी हम बात कर रहे हैं, अगर सेवियर कैटेगरी में चला गया तो ग्रेडेड रेस्पॉन्स क्या है? देखिए, ग्रेप यानी ग्रेडेड रेस्पॉन्स एक्शन प्लान का मतलब ये है कि जैसे जैसे वायु गुणवत्ता को लेकर स्थितियां खराब होती हैं उसके अनुसार एक्शन प्लान है। तो अगर सीवियर हो गया यानी काफी स्थिति खराब है, तो यहाँ पर आप देखें बीएस <coughs> तो यहाँ पर जो प्रतिबंध है वो एक तरह से भारत स्टेज तीन पेट्रोल और भारत स्टेज चार डीजल, तो इस तरह के जो फोर व्हीलर हैं उनको लेकर एक तरह से आप देखें यहाँ पर रोकथाम की स्थिति बनती है। साथ साथ आप देखें कि प्राइमरी ग्रेड के जो बच्चे हैं अप टू क्लास फाइव, यानी आप देखें प्राइमरी ग्रेड से लेकर क्लास फिफ्थ तक का जो भाग है वहां पर बच्चों के जो स्कूल है उनको बंद कर दिया जाता है, यानी उनके स्कूल जाने की स्थितियां रोक दी जाती हैं। अगर हम यहाँ स्टेज फोर की बात करते हैं तो ये सेवियर प्लस में आ जाता है, और ऐसी कैटेगरी यानी जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है वो 450 से अगर ऊपर चला गया तो यहाँ पर आप देखें फोर व्हीलर जो भी रजिस्टर्ड है दिल्ली के बाहर, उसमें इलेक्ट्रिक व्हीकल को छोड़ दें, सीएनजी व्हीकल को छोड़ दें, और भारत स्टेज साथ साथ अगर हम सिक्स की बात करते हैं और जो भी एक तरह से आवश्यक वस्तुओं को ले जा रहे हैं, जो भी एक तरह से वाहन है उनको छोड़ दें, उन सभी वाहनों को छोड़ने के अलावा जो दिल्ली के बाहर के रजिस्टर्ड वाहन है वो दिल्ली में एंटर नहीं करते हैं। तो ये कठोर कार्रवाई अंतिम रूप में फिर की जाती है। तो ग्रेडेड रेस्पॉन्स का मतलब ये है कि जैसे जैसे वायु प्रदूषण की गुणवत्ता को लेकर स्थितियां खराब हो रही होती हैं, उसके अनुसार यहाँ पर एक्शन प्लान इस संगठन यानी commission for air quality management in national capital region and adjoining areas की तरफ से घोषित किया जाता है और वो लागू होता है। और आप देखें कि यहाँ पर सीवियर स्थिति है तो नए प्रकार के जो मानक हैं वो लागू कर दिए गए हैं। अगले यहाँ पर अपने समाचार को देखते हैं और ये समाचार अगर आप देखें तो तेलंगाना में जो कालेश्वरम एक तरह से परियोजना है और आप देखें विश्व की सबसे बड़ी परियोजनाओं में एक मानी जाती है, जिसके माध्यम से आप देखें गोदावरी का जो जल है उसको प्रमुख रूप से पेयजल और सिंचाई के लिए उपयोग किया जाएगा। और यहीं पर आप देखें कि माना जाता है कि अन्नारम बैराज और मेडीगड्डा बैराज, ये प्रमुख रूप से जो दो बैराज हैं वो बनेंगे। और यहाँ पर आप देखें कि अगर हम कांग्रेस के नेता राहुल गांधी की बात करें तो उन्होंने यहाँ पर मेडीगड्डा जो बैराज है उसका दौरा किया है। और यहाँ पर आप देखें कि प्रमुख रूप से माना जा रहा है कि इस दौरे में जो भी एक तरह से पिलर्स हैं वो पानी के अंदर को डूबे हुए दिखाई पड़ रहे हैं, यानी आप कंस्ट्रक्शन को लेकर जो स्थितियां हैं वो संतोषजनक नहीं है। और ये कह सकते हैं चिंता का विषय है क्योंकि एक बड़ी परियोजना है। अगर इस बैराज में किसी तरह की समस्या है तो आप देखें कि आगे के अगर मान लीजिए पानी का हिस्सा बैराज के पीछे रुका हुआ है और वहाँ पर दरार है या मान लीजिए डूबा हुआ पिलर जो दिखाई पड़ रहा है उसके अगर स्थिति बनती है तो वो पूरी परियोजना के लिए एक बड़ा खतरा बन सकता है। और आप ध्यान रखें कि इसकी जो लोकेशन है वो आप ध्यान रखें तेलंगाना में ये कालेश्वरम परियोजना का भाग है। जहाँ तक इस मैदीगड्डा बैराज की बात करें इसको लक्ष्मी बैराज के नाम से भी जाना जाता है। और येलमपल्ली और मैदीगड्डा के बीच में आप देखें, ये जो आपको यहाँ पर दिया गया है, तो ये जो मैडीगड्डा और येलमपल्ली के बीच में आप देखें तीन बैराज के निर्माण की स्थितियां बनती हैं। तो ये ध्यान रखें कि ये जो परियोजना आपकी हम लक्ष्मी बैराज की बात कर रहे हैं, ये जयशंकर भूपालपल्ली जो जिले हैं उसके महादेवपुर मंडल में एक तरह से जो मैदीगड्डा गांव है वहीं पर यह बैराज बना हुआ है। तो लोकेशन काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाती है, जरा इसको आप ध्यान रखें। और ये परियोजना एक तरह से तेलंगाना में काफ़ी एक महत्वाकांक्षी परियोजना मानी जाती है, लेकिन यहाँ पर कुछ विवादित स्थितियाँ दिख रही हैं। अगला आर्टिकल हम देखते हैं और ये भारत और अमेरिका के बीच में अगर आप देखें टू प्लस टू की जो बैठक है वो एक तरह से आयोजित हो रही है। और माना जा रहा है कि यहाँ पर एंटोनी ब्लिंकन और लॉयड ऑस्टिन यानी जो विदेश मंत्री और रक्षा मंत्री हैं वो एक तरह से नई दिल्ली अगले हफ्ते आ सकते हैं two plus T two plus two dialogue के लिए। देखिए टू प्लस टू का मतलब ये है कि अगर हम रक्षा मंत्री की बात करें, साथ साथ अगर हम विदेश मंत्री की बात करें, तो दोनों देश के जो रक्षा मंत्री विदेश मंत्री हैं वो भाग लेते हैं। तो दो मतलब अमेरिका के रक्षा मंत्री विदेश मंत्री और भारत के रक्षा मंत्री विदेश मंत्री, तो उन चार लोगों के द्वारा मिल बैठकर जो बात होती है, भारत के चाहे रक्षा क्षेत्र की बात करें, विदेश नीति के अलग अलग पक्षों की बात करें, तो ये टू प्लस टू एक तरह से वार्ता कहलाती है। और इसके माध्यम से आप देखें यहाँ पर कोशिश ये है कि जो भी एक तरह से स्थितियां हैं वैश्विक स्तर पर, उसको लेकर एक तरह से बड़े पैमाने पर कुछ यहाँ पर कह सकते हैं डिस्कशन हो सकता है। खासतौर से भारत कनाडा के बीच में आप देखें कि संबंधों को लेकर एक जो कड़वाहट की स्थिति दिख रही है, उस स्थिति में यह बैठक थोड़ी महत्वपूर्ण हो जाती है। साथ साथ पश्चिम एशिया का जो संघर्ष चल रहा है, या अगर हम रूस यूक्रेन के लगातार चलते हुए संघर्ष की बात करें, या आगे हमारा टॉपिक आने ही वाला है, अगर हम सीटीबीटी की बात करते हैं, जहाँ से प्रमुख रूप से आप देखें कि रूस से अपने, रूस ने अपने आप को अलग किया है, तो इन सब में खासतौर से पश्चिम एशिया, रूस यूक्रेन और भारत कनाडा के जो संबंधों की स्थिति है वो काफ़ी हद तक यहाँ पर एक चर्चा का बिंदु बन सकता है। तो इस चर्चा के बाद खासतौर से ये भी एक तरह से कहा जा रहा है कि जो इंडो पैसिफिक है वहाँ पर भारत और अमेरिका के जो संबंध वो काफ़ी मजबूत दिख रहे हैं। खासतौर से अगर हम क्वाड की बात करते हैं तो क्वाड के माध्यम से जिस तरह से प्रयास हो रहे हैं, दोनों देश इसको और बेहतर करना चाहते हैं। <coughs> तो ये जो टू प्लस टू बैठक है वो कह सकते हैं एक बेहतर मंच भारत और अमेरिका को दिलाएगी। अब यहाँ पर आप सभी स्टूडेंट्स के लिए एक प्रश्न है। प्रश्न ये है कि अगर हम टू प्लस टू डायलॉग की बात करते हैं, जिसमें भारत के और जो भी देश के साथ में हमारा ये समझौता है टू प्लस टू डायलॉग के लिए, तो रक्षा मंत्री विदेश मंत्री दोनों देशों के भाग लेंगे। तो कौन से देश हैं जिनके साथ भारत के टू प्लस टू इस तरह से डायलॉग करने के समझौते हैं? एक तो हमने यहाँ पर बात करी यूएसए के साथ में, और कौन से देश हैं वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। अगले टॉपिक को देखते हैं, और ये टॉपिक एक छोटी सी सूचना के रूप में है, क्योंकि अगर हम यहाँ पर comprehensive test ban treaty CTBT की बात करें तो इसका डिटेल में डिस्कशन हमने पिछले अपने पीछे की वीडियो में किया हुआ है, प्लेलिस्ट में जाकर आप देखेंगे। जब इसके बारे में संसद में, रूसी संसद में प्रस्ताव गया हुआ था, तब हमने बहुत डिटेल में सीटीबीटी के संदर्भ में चर्चा करी थी, तो वहां से आप जरूर उस वीडियो को देखें। यहाँ पर प्रमुख रूप से आप देखें सीटीबीटी के बारे में ध्यान रखें कि ये संधि लागू नहीं है, ये केवल अभी हस्ताक्षर और रेटिफाई यानी एक तरह से जो कानूनी मंजूरी है देश की वो मिलने की प्रक्रिया में है। तो रूस की तरफ से आप देखें हस्ताक्षर भी किए गए हैं और जो कानूनी मंजूरी है, जो रेटिफिकेशन है वो दिया गया था। लेकिन अब रूस की संसद यानी ड्यूमा की तरफ से प्रस्ताव पारित हुआ है कि सीटीबीटी से रूस ने जो अपने आप को रेटिफाई किया था, जो कानूनी रूप से रूस ने अपनी संसदीय प्रक्रिया में वो कानून पारित कर दिया था, रूस उससे पीछे हट रहा है। इसका मतलब यह है कि जो भी न्यूक्लियर टेस्ट है उन न्यूक्लियर टेस्ट को लेकर जो प्रतिबंध की स्थिति है वो अब हट जाती है, और इस आधार पर कहीं ना कहीं अब न्यूक्लियर टेस्ट करने के लिए रूस पूरी तरह स्वतंत्र हो जाएगा। आप ध्यान रखें कि ये संधि जैसा मैंने आपको बताया लागू नहीं है, क्योंकि जो भी एक तरह से कह सकते हैं परमाणु ऊर्जा का उपयोग करते हैं या परमाणु हथियार संपन्न देश है, उन सभी के द्वारा इसे रेटिफाई होना जरूरी है। जैसे अगर हम कुछ देशों की बात करें, जैसे अगर हम चीन की बात करें या साथ साथ अगर हम यूएसए की बात करें, इन्होंने हस्ताक्षर किए लेकिन इन्होंने अभी तक इसको रेटिफाई नहीं किया, मतलब अपने यहाँ कानूनी प्रक्रिया, संसदीय प्रक्रियाओं से मंजूरी नहीं दिलाई है। भारत की बात करें, पाकिस्तान की बात करें, उत्तर कोरिया की बात करें, इन देशों ने तो हस्ताक्षर ही अभी तक नहीं किए हैं। वैसे भारत का मानना है कि जो संधि है वो काफ़ी हद तक एक तरह से एक भेदभाव रूप में है, इसीलिए हम सीटीबीटी पर हमने अभी तक हस्ताक्षर नहीं किए हैं। तो देखिए संधि ये लागू नहीं है, लेकिन बहुत प्रभावी मानी जाती है। प्रभावी इस रूप में है कि उन्नीस सौ अट्ठानवे में आप देखें कि भारत और पाकिस्तान के जो परमाणु विस्फोट थे उसके बाद आप देखें केवल उत्तर कोरिया ऐसा देश है जिसने परमाणु विस्फोट किए हैं, उसके अलावा किसी देश ने कोई न्यूक्लियर टेस्ट नहीं किया है। वो चाहे ज़मीन के अंदर की बात करें, पानी के अंदर, या अगर हम एटमॉस्फेयर की बात करें, किसी भी तरह के न्यूक्लियर टेस्ट नहीं हुए हैं।
तो ये संधि लागू नहीं है, लेकिन परमाणु जो न्यूक्लियर टेस्ट है उनको रोकने में काफ़ी हद तक प्रभावी मानी जाती है। लेकिन रूस अगर अपने आप को इससे अलग करता है तो माना जाता है कि जो परमाणु हथियार की होड़ है वो एक तरह से फिर से प्रारंभ हो सकती है, क्योंकि टेस्ट के माध्यम से नए हथियारों का परीक्षण करेंगे और ये स्थिति काफ़ी हद तक खतरनाक हो सकती है। और रूस यूक्रेन के युद्ध में आप देखें, लगातार परमाणु परमाणु कार्रवाई के बारे में जो धमकियां रूस की तरफ से रही हैं, उसके प्रकाश में ये जो निर्णय है रूस का वो काफ़ी एक तरह से अहम हो जाता है। तो आगे देखते हैं इस पर किस तरह की स्थितियां बनती हैं। अगले आलेख को आप देखें तो म्यांमार से कह सकते हैं कि बहुत ही एक आश्चर्यजनक सूचना आ रही है, जहां पर आप देखें अगर हम <clears throat> पिछले दो वर्षों की बात करते हैं, पिछले दो वर्ष से आप देखें कि जो एक तरह से सैन्य सत्ता है, अगर हम मिलिट्री जुंटा की बात करें तो जो सैन्य सत्ता एक तरह से म्यांमार में काम कर रहे हैं, उन्होंने जो डेमोक्रेटिक यानी लोकतांत्रिक रूप से जो सरकार थी उसको हटाकर अपना नियंत्रण फिर से बना लिया है। <coughs> तो पिछले दो साल की स्थिति में आप देखें कि जो अलग अलग कह सकते हैं कि जो भी एथनिक ग्रुप है, कुछ कह सकते हैं कि जो जनसंख्या के समूह है, वो एक तरह से म्यांमार सरकार के साथ में या जो सैन्य सरकार है उससे संघर्ष की स्थितियों में है। और उसमें अगर हम सान स्टेट की प्रमुख रूप से बात करते हैं तो यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि जो सान स्टेट का हिस्सा है उसमें आप देखें कि एक बहुत ही स्ट्रेटजिक या एक बहुत ही महत्वपूर्ण शहर है और शहर का नाम ध्यान रखें चिनशुआ। तो ये जो आपका चिनशुआ शहर है उसमें एक तरह से कहा जा रहा है कि ऐसी स्थितियां एक तरह से प्रमुख रूप से बनी है जहां पर प्रमुख रूप से म्यांमार की जो सैन्य सरकार है उसका जो नियंत्रण है वो कहीं ना कहीं वहां पर एक तरह से हट गया है और पूरी तरह से कह सकते हैं जो विरोधी यहाँ पर जो ग्रुप है, जो जो सम, जो समूह सैन्य विद्रोह में एक तरह से लगे हुए हैं या सेना के साथ संघर्ष में लगे हुए हैं, उन्होंने इस शहर पर नियंत्रण कर लिया है। और ये शहर अगर आप देखें तो चीन का अगर हम यहाँ पर यूनान एक तरह से राज्य की बात करते हैं तो उसके साथ सीमा पर लगता है और माना जाता है कि ये जो आपका चिनसुआन शहर है ये एक बड़ा ट्रेडिंग यानी व्यापार का बिंदु भी एक तरह से है। तो यहाँ पर विद्रोहियों का जो कब्जा हो गया और म्यांमार की जो सैन्य सरकार उसका नियंत्रण नहीं है, ये म्यांमार सरकार के लिए बहुत अच्छी खबर नहीं है। और यहाँ पर आप देखें कि जितने भी समूह हैं वो अब काफ़ी हद तक मिलकर सहयोग करके म्यांमार की जो सैन्य सरकार है उसके खिलाफ काम कर रहे हैं। जैसे यहाँ अगर हम चिनशुआन की बात करते हैं जो नियंत्रण कर लिया है विद्रोहियों ने, उसमें आप देखें Ta'ang National Liberation Liberation Army, Arakan Army और Myanmar National Democratic Alliance Army, ये तीन जो संगठन है वो ब्रदरहुड अलायंस के नाम से एक तरह से एक साथ काम कर रहे हैं। <clears throat> यानी तीनों ने ब्रदरहुड अलायंस के नाम से आपस में अपने कामों को मिला लिया है और सैन्य सरकार के खिलाफ अपना संघर्ष बढ़ाकर इस शहर पर नियंत्रण कर लिया है। तो 2021 से जब से उन्होंने चुनी सरकार को हराकर एक वहां से हटाकर आप देखें सैन्य अपना नियंत्रण बनाया है, म्यांमार सरकार के लिए सबसे बड़ा झटका एक तरह से माना जा रहा है।
तो आप देखें इस तरह के जो शहर होते हैं, जैसे अगर आप देखें अफ्रीका में दारफूर, कभी भी इस तरह का कोई शहर है जिसके बारे में कुछ चर्चा हो रही है, किसी भी तरह का कह सकते हैं उस देश में महत्व उस शहर को लेकर बन जाता है, तो ये पहला शहर है जिस पर म्यांमार की सैन्य सरकार का नियंत्रण पूरी तरह हट गया है। तो UPSC इस तरह के शहर को आपको आइडेंटिफाई करने के लिए लोकेशन के अनुसार किस देश से संबंधित है बिल्कुल पूछ सकता है। तो ऐसे जब भी आपके किसी शहर के नाम आते हैं उनको आप ध्यान रखें। चलिए आज के अपने अंतिम टॉपिक पर आ जाते हैं और ये टॉपिक यहाँ पर आप देखें यूरोपीय संघ की अगर हम बात करते हैं, <clears throat> देखिए यूरोपीय संघ की तरफ से इसी 1 अक्टूबर अगर हम 2023 की बात करते हैं तो 1 अक्टूबर 2023 से उन्होंने कार्बन बॉर्डर एडजस्टमेंट जो मैकेनिज्म है, कार्बन बॉर्डर एडजस्ट एडजस्टमेंट मैकेनिज्म, तो ये सीबीएम इनके द्वारा शुरू किया गया है। देखिए कार्बन एडजस्टमेंट का मतलब ये है कि जैसे मान लीजिए हम यूरोपीय संघ की बात करते हैं और भारत का ही मामला लेते हैं। देखिए भारत की जो कंपनियां हैं वो बड़े पैमाने पर स्टील का एक तरह से आप देखें यहाँ पर निर्यात करती हैं यूरोपीय संघ में, और यूरोपीय संघ की जो अलग अलग देश हैं जो स्टील भारत से लेते हैं, आयात करते हैं, वहाँ पर अगर हम ऑटोमोबाइल कंपनी की बात करते हैं जो वाहन निर्माण करने की कंपनियां हैं वो ऑटोमोबाइल में स्टील का उपयोग करती हैं। तो ये जो स्टील भारत से यूरोपीय संघ में जाता है तो सीबीएम आप देखें 1 अक्टूबर 2023 से प्रायोगिक रूप में लागू किया जा रहा है 2 साल के लिए, यानी 2025 तक इसका परीक्षण किया जाएगा और अंतिम रूप में माना जा रहा है कि 2026 से ये लागू हो जाएगा। तो अभी आप ध्यान रखें एक्सपेरिमेंट बेसिस पर शुरू किया गया, 2026 से यूरोपीय संघ इसे पूरी तरह लागू करेगा। तो सीबीएम का मतलब क्या है? मतलब यह है कि <coughs> जो भी स्टील भारत से यूरोपीय संघ में आ रहा है उस स्टील के बारे में जो भी यहाँ पर प्रोड्यूसर कंपनी है जो स्टील को एक तरह से यूरोपीय संघ में लेकर आ रहा है उसको एक प्रमाण पत्र देना पड़ेगा कि भाई स्टील के उत्पादन की स्थितियों में जो कार्बन उत्सर्जन है उसको आपने हमारे बनाए हुए जो मानक है उसके अनुसार पालन किया है। मान लीजिए हमने कहा कि आपका कार्बन उत्सर्जन इतने लेवल पर रहना चाहिए या जितना है उससे आपको 60% कम करना है, तो अगर आपका कार्बन उत्सर्जन कम है और आप स्टील उत्पादन करते हैं तो यूरोपीय संघ में आप उसे आकर बेच सकते हैं। लेकिन अगर आप कार्बन उत्सर्जन को घटाने में सफल नहीं है तो आपके यहाँ का जो स्टील आएगा उस पर अगर हम देखें तो उस पर बड़े पैमाने पर आप देखें शुल्क लगाने की प्रक्रिया एक तरह से बनेगी। तो ये जो टैक्स है ये सीबीएम का मतलब आप देखें एक तरह से आप इसको कार्बन टैक्स कह सकते हैं। तो ये एक तरह का कार्बन टैक्स है प्रमुख रूप से जो प्रारंभ किया जा रहा है यूरोपीय संघ की तरफ से। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो भारत के वाणिज्य और जो उद्योग मंत्री हैं पीयूष गोयल, उन्होंने इसका एक तरह से विरोध किया है। उनका यह कहना है कि भाई अपने यहाँ की जो ऑटोमोबाइल कंपनियां हैं आप उन्हीं के हित के विरोध में काम कर रहे हैं। भाई स्टील वो भारत से लेते हैं, सस्ता पड़ता है, लेकिन अगर आप टैक्स लगा देंगे तो स्टील महंगा होगा, ऑटोमोबाइल महंगा होगा, तो आप अपनी कंपनियों का ही हानि कर रहे हैं। और फिर ये कंपनियां भारत जैसे देशों में, यानी भारत अगर हम बात करें तो सस्ते स्तर पर जो भी कह सकते हैं कि आपका एक तरह से लेबर फोर्स है या अन्य प्रकार की सुविधाएं देता है, तो ये ऑटोमोबाइल कंपनियां फिर कहाँ पहुंचेंगी? भारत में।
तो पीयूष गोयल का यही कहना है कि भाई यूरोपीय संघ अपने व्यापारिक हितों को ही हानि कर रहा है और इस तरह से अगर वो कार्बन टैक्स जो सीबीएम में लगाने की बात की जा रही है, अगर वो लगाएगा तो वो भारत के स्टील उद्योग को हानि तो पहुंचा ही रहा है, अब अपने ऑटोमोबाइल उद्योग को भी एक तरह से हानि पहुंचा रहे हैं। तो यहाँ पर यह ध्यान रखें कि ये कहीं ना कहीं एक तरह से ऐसी स्थिति है जहां पर कार्बन को लेकर जो टैक्स लगाने की स्थिति है, भारत का कहना है कि ये अनफेयर रूप में यूरोपीय संघ का एक तरह से काम है, क्योंकि इससे भारत के जो हित हैं वो कहीं ना कहीं प्रभावित तो होंगे, साथ साथ यूरोपीय संघ के हित भी प्रभावित होंगे। पर आप ध्यान रखें ये जो सीबीएम यूरोपीय संघ लेकर आया अभी परीक्षण एक्सपेरिमेंट के बेसिस पर है, 2026 से यह पूरी तरह से लागू किया जाएगा, लेकिन कहीं ना कहीं उद्योग और व्यापार के लिए यह बहुत अच्छी स्थिति नहीं है। तो आज हमारे प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा के आर्टिकल जो उनकी चर्चा है वो समाप्त होती है और मुख्य परीक्षा के जो अभ्यास प्रश्न हैं उनको हम देखते हैं। पहला, संयुक्त राष्ट्र संघ की वैश्विक शांति स्थापित रखने के उद्देश्य में विफलता के प्रमुख कारण बताएं। वैश्विक संस्था की मजबूती के लिए सुझाव भी प्रस्तुत करें। तो विफलता के कारण क्या हैं और क्या मजबूती के लिए एक तरह से कर सकते हैं, सुझाव हो सकते हैं। तो हमने जो दो कारण की बात की थी, वैश्विक शक्तियों में सहयोग का ना होना और सार्वजनिक वैश्विक हित की बात ना करना, ये दो समस्याएं हैं, इन्हीं को आप समाधान के रूप में बता दीजिए। तो उस रूप में आपको अपनी जो चर्चा है वो संयुक्त राष्ट्र संघ के संदर्भ में करनी है। 1990 के पहले, 90 के बाद की स्थिति में, 2008 के बाद की स्थिति, सब में आपको चर्चा करना है कि किस तरह से संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थिति रही है और वर्तमान संघर्ष में स्थिति क्या है। तो उस आधार पर आपको ये उत्तर लिखने का प्रयास करना है। दूसरा, इजराइल फिलिस्तीन समस्या का समाधान ही पश्चिम एशिया में दीर्घकालिक शांति स्थापित कर सकता है। उपरोक्त कथन का विश्लेषण वर्तमान पश्चिम एशिया संघर्ष के प्रकाश में करें। देखिए, वर्तमान संघर्ष इस कथन को बिल्कुल सही सिद्ध करता है, क्योंकि अगर ये संघर्ष ना होता, मतलब हमास का हमला ना होता, तो ये संघर्ष भी ना होता और अब्राहम अकॉर्ड जैसी स्थितियां आगे बढ़ती और <clears throat> अरब इजराइल में कह सकते हैं कि एक अच्छी स्थिति बन जाती। और अरब इजराइल में अगर सहयोग की स्थिति बढ़ जाती, बेहतर स्थिति बन जाती, तो क्या पश्चिम एशिया में शांति स्थापित हो जाती? नहीं, क्योंकि फिलिस्तीन की समस्या वैसी की वैसी बनी रहती। तो आप ये बताएंगे कि अब्राहम अकॉर्ड हो या किसी भी तरह के प्रयास हैं, अगर आप फिलिस्तीन समस्या जो पश्चिम एशिया की समस्या की जड़ है वहां पर प्रहार नहीं करेंगे तो दीर्घकालिक शांति स्थापित नहीं हो सकती है। वर्तमान संघर्ष को आप ऐसे उदाहरण के रूप में बताएंगे। और पहले भी आप देखेंगे कि जब से कह सकते हैं इसराइल की स्थापना से लेकर आज तक अगर पश्चिम एशिया में संघर्ष की स्थितियां रही हैं तो फिलिस्तीन समस्या के एक स्थायी और दीर्घकालिक समाधान का न होना, तो वो आपको यहाँ पर चर्चा करना है। तो आज हमारी 3 नवंबर 2023 के जो विश्लेषण है समाचार के संदर्भ में वो पूरा होता है। उम्मीद है कि जो भी हमने यहाँ पर 9 टॉपिक, 3 हमारे प्रीलिम्स के, आ, प्र-, 3 हमारे मेंस के संदर्भ में, और अगर हम 6 टॉपिक देखें तो हमारे प्रीलिम्स के संदर्भ में, उन सभी को बेहतर रूप में आप समझे होंगे। और अगर आप बेहतर रूप में समझ पाए हैं तो इस बात को हम तक पहुंचाइए और उसके लिए आप अधिक से अधिक संख्या में लाइक करें। अभी तक अगर कुछ बच्चे मान लीजिए जैसे नए आए हैं उन्होंने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो हमारे यूट्यूब चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें। जो भी आपसे प्रश्न पूछे जाएं वो प्रश्नों के उत्तर आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिए और मेंस के उत्तर लगातार लिखते रहें, क्योंकि मुख्य परीक्षा में बेहतर अंक के अंतिम रूप में आपके सिलेक्शन की एक तरह से कुंजी है। तो आज के सत्र को यहीं पर समाप्त किया जाता है और कल दोपहर 12 बजे पुनः आप लोगों से इसी कह सकते हैं हमारे जो यूट्यूब चैनल का मंच है उस पर मुलाकात होगी। आप सभी अपना बेहतर तरीके से ध्यान रखें। धन्यवाद।